लेते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। पहला प्रश्न देखिए स्क्रीन पर, निम्न में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम है? इनमें से बताना है कि कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑप्शन देख सकते हैं यूनिक्स, ओरेकल, जावा या फिर एम एस ऑफिस। तो सही आंसर इसका है ऑप्शन नंबर ए, यूनिक्स जो है एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, जावा जो है ये इंटरनेट लैंग्वेज है एक, एम एस ऑफिस एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी कौन सीपीयू तथा मुख्य स्मृति के बीच अत्यधिक तेज छोटी आकार की स्मृति होती है? सीपीयू और मेन जो मेमोरी होती है उसके बीच की सबसे तेज और छोटी आकार की जो स्मृति है उसका नाम बताना है। तो उसका नाम है कैश स्मृति। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। रैम और रोम तो आपकी जो मेमोरी होती है वो सबसे छोटी नहीं होती है, इनमें से सेकेंडरी मेमोरी भी नहीं होगी। सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रोटोकॉलों का वह समूह जो सभी ट्रांसमिशन एक्सचेंजेस को इंटरनेट में एक ओर से दूसरी ओर भेजने को परिभाषित करता है। तो प्रोटोकॉलों का वो कौन सा समूह है जो ट्रांसमिशन एक्सचेंज के लिए एक तरह से उत्तरदायी होता है? इनमें से देख सकते हैं, ऑप्शन देख सकते हैं। तो सही उत्तर इनमें से जो होगा क्वेश्चन नंबर इसका, तो option number B T C P I P जो है ये होता है ट्रांसमिशन एक्सचेंज। तो आप लोग देखते भी होंगे मोबाइल में कभी इंटरनेट की सेटिंग में जब जाओगे तो प्रैक्टिकल होता है कंप्यूटर पूरी तरह से, तो टी सी पी I P आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सी सर्वर लेयर क्लाउड कंप्यूटिंग में अलग से उपलब्ध नहीं होती है? तो कौन सी सर्विस जो है लेयर क्लाउड कंप्यूटिंग में अलग से उपलब्ध नहीं होती है? तो इनमें से बताना है, ऑप्शन देख सकते हैं। सही उत्तर जो है इस क्वेश्चन का वो है हार्डवेयर एज ए सर्विस जो है क्लाउड कंप्यूटिंग में अलग से उपलब्ध नहीं होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, विंडोज निम्न में से किसका उदाहरण है? तो विंडोज क्या है इनमें से? विंडोज एक जो है ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, आ, क्योंकि विंडोज आप देख सकते हैं जैसे विंडोज़ टेन एग्जाम्पल हो गया, तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। हार्डवेयर को तो आप छू सकते हैं, देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है? इनमें से बताना है कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन सा है, कंपाइलर है, ऑपरेटिंग सिस्टम है या एम एस ऑफिस है या इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर हो जाएगा एम एस ऑफिस जो है एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। अगला प्रश्न है, रोम है एक, तो रोम क्या है इनमें से? तो रोम जो होती है ये नॉन वोलेटाइल मेमोरी होती है, यह ध्यान रखना है, और रैम जो होती है वो वोलेटाइल मेमोरी होती है। तो सही आंसर हो जाएगा option number B, non volatile memory. अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन इनपुट डिवाइस है? इनमें से इनपुट डिवाइस कौन सी है? तो इनमें से जो है प्लॉटर हो गया, मॉनिटर हो गया, प्रिंटर हो गया, ये तीनों जो है आउटपुट डिवाइसेज हैं। स्कैनर इनमें से इनपुट डिवाइस है। अगला प्रश्न देखते हैं, इंटरनेट एक्सप्लोरर है एक, तो इंटरनेट एक्सप्लोरर इनमें से क्या है? एक न्यूज़ रीडर है, वेब ब्राउजर है, ग्राफिंग पैकेज है या इनमें से कोई नहीं है? तो इंटरनेट एक्सप्लोरर जो हमारा होता है वेब ब्राउजर होता है, option number C correct answer हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन पेज प्रिंटर है जो बहुत ही सूक्ष्म स्याही कणों द्वारा अक्षर व आकृति बनाकर उच्च गुणवत्ता का आउटपुट देता है? तो इनमें से कौन सा वो प्रिंटर है? तो सही आंसर जो हो जाएगा option number B, laser printer जो है एक ऐसा प्रिंटर है जो सूक्ष्म स्याही कणों द्वारा अक्षर और आकृति बनाकर उच्च गुणवत्ता का आउटपुट देता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है? तो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर इनमें से बताना है। तो ये आसान क्वेश्चन है, आप एलिमिनेट कर सकते हैं। जावा हमें पता है लैंग्वेज है, टैली जो है एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जिसमें कि एक तरह से काउंटिंग होती है, बैंकिंग से रिलेटेड ये होता है, या फिर जीएसटी काउंटिंग आपको सीखना है तो टैली सॉफ्टवेयर में सीख सकते हैं। तो इनमें से जो नॉर्टन है वो एक क्या है, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर होता है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिए, गूगल है एक, तो इनमें से गूगल क्या है? तो गूगल सभी को पता है, गूगल एक जो है सर्च इंजन होता है। Option number A correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, चार्ल्स बेबेज द्वारा डिजाइन किया गया प्रथम यांत्रिक कंप्यूटर कहलाता है। तो चार्ल्स बेबेज ने जो पहला कंप्यूटर डिजाइन किया था यांत्रिक कंप्यूटर, उसको क्या कहा जाता है? तो ये ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको एनालिटिकल इंजन कहते हैं। तो चार्ल्स बेबेज ने जो पहला यांत्रिक कंप्यूटर डिजाइन किया था उसका नाम हो गया एनालिटिकल इंजन, इंजन सॉरी। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा नॉन वोलेटाइल स्मृति का उदाहरण है? तो अभी हमने डिस्कस किया था कि रोम जो होता है वो नॉन वोलेटाइल मेमोरी का उदाहरण है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा अति शक्तिशाली प्रकार का कंप्यूटर है? तो सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर जो इनमें से होता है वो होता है आपका सुपर कंप्यूटर। तो आप लोगों के लिए क्वेश्चन है कि भारत का जो प्रथम सुपर कंप्यूटर था उसका नाम क्या है? आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में जरूर आंसर करिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डेटाबेस को मैनेज करने के लिए इनमें से के लिए इनमें से किसका प्रयोग किया जाता है? तो कौन सा एक इनमें से है जिसका प्रयोग जो है डेटाबेस को मैनेज करने के लिए किया जाता है? तो सही आंसर हमारा हो जाएगा डी बी एम एस। तो इसका फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है, इसका फुल फॉर्म ही है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। अगर आपको इसका फुल फॉर्म भी याद रहता है तब भी आप ऐसे क्वेश्चन का आंसर आराम से लगा सकते हैं। तो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम इसका जो है फुल फॉर्म हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पेंटियम शब्द संबंधित है। तो पेंटियम शब्द आपने बहुत सुना होगा कि पेंटियम का प्रोसेसर लेना है, पी फाइव करके पी फोर करके प्रोसेसर आते थे। तो सही आंसर इसका हो जाएगा माइक्रो प्रोसेसर है। पेंटियम का शब्द, पेंटियम जो शब्द है उसका संबंध है माइक्रो प्रोसेसर से। तो सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखिए, किस तरह का प्रक्रम छोटी फाइल बनाता है जिसका इंटरनेट पर स्थानांतरण तीव्र होता है? तो कौन सा प्रक्रम है? तो आपने देखा होगा जैसे आप लोग वीडियोस बनाते होंगे, अपलोड करते होंगे किसी वेबसाइट पे, या जैसे व्हाट्सएप में आपको अपलोड करना होता है, किसी को भेजना होता है, तो वो बहुत अगर ज़्यादा मेगाबाइट की फाइल्स हो जाती हैं तो वो नहीं जाता है। तो हम कंप्रेशन का यूज़ करते हैं, कंप्रेस करते हैं डेटा को या वीडियोज़ को कंप्रेस करते हैं, तो उसका साइज जो है एक तरह से कम हो जाता है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कंप्रेशन। मैंने कहा कंप्यूटर एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, आप लोग अगर मोबाइल फ़ोन चलाते हैं या लैपटॉप चलाते हैं तो बहुत सारे क्वेश्चन आपके उतने में ही ठीक से हो जाते हैं अगर आप थोड़ा सा ध्यान से करते हैं।
अगला प्रश्न देखिए, ए एल यू का तात्पर्य है, तो ए एल यू का इनमें से क्या तात्पर्य है? तो ए एल यू जो है एक कंप्यूटर का पार्ट है और सही आंसर इसका है option number D, arithmetic and logical unit जो है ए एल यू का फुल फॉर्म होता है। तो थोड़ा सा ध्यान रखना है, ऑप्शन देख सकते हैं आपको कंफ्यूज करने के लिए लगभग एक से देते हैं, तो अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन इनपुट डिवाइस नहीं है? इनमें से बताना है कि इनपुट डिवाइस कौन सा नहीं है। हमें पता है माउस इनपुट है, कीबोर्ड इनपुट है, लाइट पेन भी जो है आपका वो भी इनपुट डिवाइस है, तो वी डी यू जो है वो आपका इनपुट डिवाइस नहीं है। तो वी डी यू का अगर फुल फॉर्म पूछा जाए तो विजुअल डिस्प्ले यूनिट, तो ये ध्यान रख सकते हैं, वी डी यू का हो गया विजुअल डिस्प्ले यूनिट, तो ये जरूर ध्यान रखिए, पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कंप्यूटर की किस पीढ़ी में ट्रांजिस्टरों का प्रयोग हुआ था? तो कौन सी पीढ़ी थी कंप्यूटर की जिसमें ट्रांजिस्टरों का प्रयोग हुआ था? तो इनमें से सही आंसर जो है ऑप्शन नंबर बी है, दूसरी पीढ़ी में ट्रांजिस्टरों का प्रयोग हुआ था। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है? तो इनमें से प्रोग्राम की भाषा नहीं है, तो ऑप्शन देख सकते हैं और सही आंसर जो हमारा है वो है ऑप्शन नंबर सी, ओरेकल जो है एक तरह से प्रोग्रामिंग की भाषा नहीं होता है। इनमें से सी हो गया, जावा हो गया, वी बी हो गया, ये सारी जो है प्रोग्रामिंग की भाषाएं हैं। अगला प्रश्न देखिए, मेमोरी और ए एल यू यानी arithmetical, arithmetic and logical unit के मध्य डाटा का अंतरण कराती है। तो कौन इनमें से डाटा का अंतरण कराती है? ए एल यू और मेमोरी के बीच में डाटा एक तरह से अंतरण कौन करवाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा कंट्रोल यूनिट का कार्य होता है, वो ए एल यू और मेमोरी के बीच में डेटा को अंतरण करवाती है या ट्रांसफ़र करवाती है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस कंप्यूटर, किसे कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है? तो किससे होगा ये मिसप्रिंट हो गया, तो किससे इनमें से कंप्यूटर का मस्तिष्क कहते हैं? तो आसान सा सवाल है, सीपीयू को जो है कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, टीसीपी शब्द का अर्थ है, तो टीसीपी जैसे मैंने कहा था कि टीसीपी आईपी लिखा होता है, जब आप कंप्यूटर की या मोबाइल की इंटरनेट सेटिंग में जाओगे तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो टीसीपी का फुल फॉर्म बताना है हमें यहाँ पे। टीसीपी का फुल फॉर्म होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। अगला प्रश्न देखिए, डॉट एच टी एम एल एक उदाहरण है, तो डॉट एच टी एम एल जो है वह एक्सटेंशन नेम होता है। एच टी एम एल जो होता है हमारा हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज जो है, तो इसका फाइल एक्सटेंशन नेम जैसे हम वर्ड का पढ़ते हैं डॉट डी ओ सी होता है, तो ऐसे ही अगर एच टी एम एल का पूछा जाए तो डॉट एच टी एम एल होता है। तो सही आंसर हो जाएगा ये क्या है, एक फाइल एक्सटेंशन नेम है। अगला क्वेश्चन देखिए, सामान्यतः डब्ल्यू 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 पेजेज विकसित होते हैं, इनमें से किसमें डब्ल्यू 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 पेजेज विकसित होते हैं? तो ये देखिए, ये क्वेश्चन थोड़ा सा ठीक लेवल के हैं क्योंकि ये मेंस के क्वेश्चन है, तो थोड़ा सा जरूर ध्यान रखिए। आपने देखा होगा पिछला जो एग्जाम हुआ था उसमें थोड़ा ठीक लेवल के प्रश्न पूछे गए थे। तो सही आंसर इसका है डब्ल्यू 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 जो पेजेज विकसित होते हैं वो यू आर एल में होते हैं। यू आर एल का फुल फॉर्म आपको ध्यान रखना, यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर। अगला क्वेश्चन देखिए, एक निब्बल बराबर होता है, तो एक निब्बल की वैल्यू हमें बतानी है। एक निब्बल की वैल्यू जो होती है वो फोर बिट्स होती है, चार बिट्स के बराबर एक निब्बल होता है और आठ बिट्स के बराबर एक बाइट होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राउटर किस प्रकार की युक्ति है? मैंने कहा प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। राउटर आपने देखा होगा, जो आप लोग राउटर यूज़ करते हैं उसमें सिम कार्ड लगता है, वो आपको इंटरनेट एक तरह से कनेक्टिविटी देता है। तो क्या है, तंत्र जाल है, नेटवर्किंग का उदाहरण है एक तरह से राउटर। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कंप्यूटर विषाणु या कंप्यूटर वायरस जो है किसको प्रभावित करता है? सॉफ्टवेयर को करता है, हार्डवेयर को, कंप्यूटर भाषा को, या इनमें से कोई नहीं? तो सही उत्तर हो जाएगा कंप्यूटर वायरस जो है सॉफ्टवेयर को प्रभावित करता है। अगला प्रश्न देखिए, कंप्यूटर शब्द की व्युत्पत्ति कहाँ से हुई है? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति हुई है लैटिन भाषा से, और लैटिन भाषा में ये ध्यान रखना है, कंप्यूट कंप्यूटर कंप्यूटर एक वर्ड है, इससे इसकी उत्पत्ति हुई है और इसका मतलब होता है गणना करना या गणना करने के लिए। तो ये ध्यान रखना है, कंप्यूटर से वर्ड से उत्पत्ति हुई है, लैटिन भाषा का शब्द है, पूछा जा सकता है, और इसका अर्थ जो होता है गणना करना होता है, इसीलिए कंप्यूटर को संगणक कहा गया। जंक ईमेल को भी कहा जाता है। जंक ईमेल को और हम क्या कहते हैं, तो आप अभी कभी अपना ईमेल देखोगे तो वहाँ पर आपको जंक फाइल या स्पैम करके एक मिला देखने को मिलेगा। तो वहाँ पे ऐसे मेल होते हैं जो कोई एक तरह से प्रमोशन के मेल होते हैं, जो एक ही मेल जो है बहुत सारे लोगों को एक जैसा भेजा जाता है, तो वो एक तरह से क्या है, स्पैम होता है, स्पैम में जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम इलेक्ट्रॉनिक संगणक किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो प्रथम इलेक्ट्रॉनिक जो संगणक है वो किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो ये अंडरलाइन इसलिए किया गया है कि ये जो ऑप्शन है वो थोड़ा सा ठीक नहीं टाइप हुआ है। तो सही आंसर जो है जे प्रेस्पर एकर्ट। तो जे ठीक है, जे प्रेस्पर एकर्ट इसका नाम था, प्रेस्पर और एकर्ट, यहाँ पे लिख देता हूँ एकर्ट ऐसे। तो, तो ये नाम आपको ध्यान रखना है, जे प्रेस्पर एकर्ट के द्वारा जो है प्रथम इलेक्ट्रॉनिक संगणक या कंप्यूटर विकसित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रकाशीय संचय उपकरण का एक उदाहरण है। इनमें से प्रकाशीय संचय उपकरण का उदाहरण बताना है। तो इनमें से जो सही आंसर है वो है डीवीडी। तो डीवीडी जो हमारा होता है वो एक तरह से क्या होता है, प्रकाशिक संचय उपकरण होता है। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन एक वॉलेटाइल मेमोरी का उदाहरण है? अभी तक हम नॉन नॉन वॉलेटाइल देख रहे थे, रोम जो है वो नॉन वॉलेटाइल मेमोरी था। अब वॉलेटाइल मेमोरी जो है वो क्या है, इनमें से रैम है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? इनमें से इनपुट डिवाइस कौन सा नहीं है? तो हमें पता है स्कैनर जो है इनपुट है, आप कैमरे से फोटो फोटोज लेते हो तो वो भी इनपुट डिवाइस हो गया, माउस भी आपका इनपुट डिवाइस हो गया, तो प्लॉटर जो आपका है वो इनपुट डिवाइस नहीं है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखते हैं, एक निब्बल बराबर होता है, तो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, चार बिट्स के बराबर होता है एक निब्बल। अगला क्वेश्चन देखिए, Ten to the power a nine, ten to the power nine byte संचय को प्रदर्शित करने वाली इकाई क्या है? अगर ten to the power nine byte है तो बाइट थोड़ा सा पढ़ने में ध्यान रखना, किलो बाइट और बाइट में अंतर होता है ना, एक बाइट जो है आठ बिट के बराबर होता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गीगा बाइट को ten to the power nine byte संचय के रूप में प्रदर्शित करते हैं। एक बाइट में कितना होता है अभी बताया, आठ बिट्स होते हैं, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए, वह सॉफ्टवेयर जो आपको वेब पेज दिखाता है कहलाता है, वो सॉफ्टवेयर को हम क्या कहते हैं जो आपको वेब पेज दिखाता है? तो सही आंसर हो जाएगा वेब ब्राउजर हम उसको कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? इनमें से बताना है कि कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है। और ये प्लॉटर, प्लॉटर होगा, ये प्लॉटर, मॉनिटर, प्रिंटर और स्कैनर। तो इनमें से मॉनिटर, प्लॉटर और प्रिंटर जो है आउटपुट डिवाइस है, स्कैनर आपका इनपुट डिवाइस है। अगला क्वेश्चन देखिए, ब्राउज़र क्या है? ब्राउज़र को क्या कहते हैं? सोर्स कोड को ब्राउज करने वाला सॉफ्टवेयर है, वायरस और मालवेयर को ब्राउज करने वाला सॉफ्टवेयर है, या वह सॉफ्टवेयर जो इंटरनेट उपभोक्ताओं को वेब पेज देखने में सहायता करता है, या वह सॉफ्टवेयर जो संचालन व्यवस्था या ऑपरेटिंग सिस्टम और सुरक्षा प्रदान करता है। तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक वह सॉफ्टवेयर जो इंटरनेट उपभोक्ताओं को वेब पेज देखने में सहायता करता है उसको ब्राउज़र या ब्राउज़र कहते हैं। अगला प्रश्न देखिए, आंतरिक रूप से डाटा को प्रदर्शित करने के लिए कंप्यूटर में कौन सी कोडिंग स्कीम का प्रयोग किया जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा हम बाइनरी सिस्टम का प्रयोग करते हैं या बाइनरी कोडिंग का प्रयोग करते हैं कंप्यूटर में एक तरह से आंतरिक रूप से जब डाटा प्रदर्शित करना होता है। अगला प्रश्न है, कौन सा एक multi user time sharing operating system है? तो मल्टी यूजर यानी बहुउपयोगी, यानी जिसको बहुत सारे यूजर एक साथ यूज कर सकते हैं, और टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यूनिक्स जो है वो मल्टी यूजर और टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया। रैम क्या है? तो रैम और रोम हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, तो इनमें कंफ्यूज नहीं होना है। रैम जो है एक वोलेटाइल मेमोरी है। अगला प्रश्न देखिए, एक public switching telephone network, public switching telephone network P S T N full form पूछा जाए तो एक पब्लिक स्विचिंग टेलीफोन नेटवर्क हो गया। कौन सी स्विचिंग तकनीकी का प्रयोग करता है? ये जो है कौन सी स्विचिंग तकनीकी का प्रयोग करता है? तो सही उत्तर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी है इसका, ये सर्किट तकनीकी का प्रयोग करता है एक स्विचिंग तकनीकी के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, स्मरण प्रबंधन स्कीम जो किसी क्रिया के वास्तविक पते की जगह को एक साथ नहीं रखती है, नॉन कंटिगुअस स्थान को कहा जाता है। यानी किसी क्रिया के वास्तविक पते को की जगह को एक साथ नहीं रखती है, उसको हम क्या कहते हैं? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पेजिंग इसको हम कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी तीव्रतम स्मृति है? तो यानी सबसे फास्ट जो मेमोरी है इनमें से उसका नाम बताना है। तो सही आंसर हो गया कैश मेमोरी जो आपका होता है वो सबसे तीव्र मेमोरी होती है। जैसे आप देखते हो अगर आप इंटरनेट यूज़ करते हैं, थोड़ा सा स्लो हो गया, आपको एक ऑप्शन मिलता है क्लियर कैश। तो कैश मेमोरी में जो एक तरह से कभी वायरस भी वो कैच कर लेता है, तो बहुत सारा ऐसा डाटा इंटरनेट का वो कैच कर लेता है, तो वो कैश मेमोरी होती है।
और सबसे तीव्रतम होती है। अगला प्रश्न देखिए, फायरवॉल एप्लीकेशन का उपयोग होता है। तो फायरवॉल एप्लीकेशन जो है एक सिक्योरिटी ऐप होता है ये, और सही आंसर इसका हो जाएगा इनबाउंड और आउटबाउंड पैकेट्स को पकड़ने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखिए, सीपीयू का मतलब है तो केंद्रीय संसाधन इकाई आप बोल सकते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट आप बोल सकते हैं। इंफॉर्मेशन की परिभाषा इनमें से है, तो इंफॉर्मेशन एक प्रोसेस्ड डाटा होता है जिसको एक तरह से पूरी तरह से वेरीफाई करके प्रयोग किया जाता है। जैसे एग्जांपल ले लीजिए, अगर कोई न्यूज़ है तो उसका पहले प्रॉपर एनालिसिस होगा, उसकी एक तरह से वेरिफिकेशन होगा कि वो सही है या नहीं है, तो इसका मतलब वो क्या है, एक तरह का प्रोसेस्ड डाटा हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, जी यू आई का तात्पर्य है, इनमें से जी यू आई एक तरह से जी यू आई का फुल फॉर्म आपको बताना है, तो सही आंसर जो है इसका ग्राफिक्स यूज़र इंटरफेस जो है जी यू आई का फुल फॉर्म होता है। अगला प्रश्न देखिए, डाटा बस ले जाती है, तो डाटा बस क्या ले जाती है, तो डेटा बस, डेटा बस की बात कर रहे हैं आप, ये बस में कंफ्यूज मत हो जाना कि सवारी ले जाती है ना, तो इनमें से देखना है। तो डेटा बस जो है डेटा सिग्नल को दोनों दिशाओं में ले जाती है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न देखिए, यूएसबी, जैसा कि यूएसबी डिवाइस का तात्पर्य है, तो यूएसबी आप लोग सब प्रयोग करते होंगे मोबाइल फ़ोन में खासकर, चाहे वो चार्जिंग यूएसबी हो या फिर डेटा ट्रांसफ़र के लिए यूज़ करते हैं। तो यूएसबी का आपको फुल फॉर्म बताना है, तो सही आंसर आपका हो जाएगा यूनिवर्सल सीरियल बस। अगला क्वेश्चन देखिए, एल ए एन का तात्पर्य है, तो लैन है ये लोकल एरिया नेटवर्क, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा नहीं है इनमें से बताना। लाइनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, यूनिक्स का भी हमने बोला कि मल्टी यूजर टाइप का होता है, डॉस, एम एस डॉस एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, टैली इनमें से ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। अगला क्वेश्चन देखिए, साइबर लॉ की शब्दावली में डी ओ एस का अर्थ है। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूज नहीं होना है इसमें, अगर ये कंप्यूटर की शब्दावली में पूछे तो इसका फुल फॉर्म होता है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, ये जो आपको दिया है, तो डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम अगर कंप्यूटर की शब्दावली में पूछे, लेकिन अगर साइबर लॉ के शब्दावली में पूछ रहा है तो इसका फुल फॉर्म होता है डिनाइल ऑफ सर्विस। तो वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। कंप्यूटर की शब्दावली में पूछे तो डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम आंसर करना है, और अगर आपको साइबर लॉ की शब्दावली में पूछे तो डिनाइल ऑफ सर्विस। अगला प्रश्न देखते हैं, मल्टीमीडिया में मल्टीमीडिया जो आप प्रयोग करते हैं उसमें क्या-क्या सम्मिलित हो सकता है, तो सही आंसर है इसका उसमें ग्राफिक्स हो सकता है, एनिमेशन हो सकता है, वीडियोज हो सकते हैं, म्यूजिक हो सकता है और आवाज़ हो सकती है। तो सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिए, एक निश्चित पते पर किसी एब्यूज़र द्वारा बार-बार एक ही ईमेल भेजना, ईमेल संदेश भेजना कहलाता है। एब्यूज़र का मतलब जो आप गलत वर्ड्स यूज़ कर रहा है या गाली गलौज को यूज़ कर रहा है और बार-बार एक ही पते पे उस ईमेल को बार-बार भेज रहा है, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसके लिए वर्ड यूज़ किया जाता है ईमेल बॉम्बिंग उसको हम कहते हैं। स्पैम मैंने बताया कि अगर एक मेल जो है बहुत सारे लोगों को सेम मेल भेज रहा है, कोई कंपनी अपना एडवर्टाइज करने के लिए भेजती है ऐसा मेल, तो वो स्पैमिंग हो गया। और ईमेल बॉम्बिंग हो गया कि अगर कोई अब्यूज़र जो है बार-बार एक ही मेल को भेज रहा है और एक ही पते पर भेज रहा है तो उसको ईमेल बॉम्बिंग कहा जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर में एक ही समय पर एक से अधिक माध्यमों के प्रयोग का तरीका कहलाता है। तो एक ही समय में एक से अधिक अगर मीडियम यूज़ कर रहे हैं तो उसको हम मल्टीमीडिया कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, किस प्रकार के कंप्यूटरों का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है? तो इनमें से किस प्रकार के कंप्यूटरों का सबसे ज़्यादा उपयोग होता है? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा माइक्रो कंप्यूटरों का उपयोग जो है सबसे ज़्यादा होता है। अगला प्रश्न देखिए, शासन के लिए कंप्यूटरों के प्रयोग को कहा जाता है। अगर हम आ, शासन के लिए कंप्यूटरों का प्रयोग करते हैं तो उसको ई गवर्नेंस कहते हैं। ई गवर्नेंस जो हो गया वो शासन के क्षेत्र में यानी अगर एडमिनिस्ट्रेशन में कंप्यूटर का यूज़ होता है तो उसको ई गवर्नेंस कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, एक बाइट कितने बिट्स के बराबर होता है? तो ये क्वेश्चन हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं। सही आंसर जो आपका है वो है ऑप्शन नंबर ए, आठ बाइट के बराबर, आठ बिट्स के बराबर होता है एक बाइट। अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर प्रोग्रामों के लिए दूसरा नाम है। तो कंप्यूटर प्रोग्रामों के लिए दूसरा नाम बताना है तो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर जो है, कंप्यूटर प्रोग्राम भी आप बोल सकते हैं, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर भी आप बोल सकते हैं। हार्डवेयर तो आपको पता है ऐसे उपकरण जिनको आप छू सकते हैं, कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, तो बाहर से जिनको आप छू सकते हैं वो हार्डवेयर का प्रयोग। कंप्यूटर भाषा वो लैंग्वेज हो गई, और कंप्यूटर स्मृति जो है इसमें आपका रैम रोम जो भी मेमोरी के उपकरण है वो सारे कंप्यूटर स्मृति कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा कंप्यूटर का घटक या भाग नहीं है? इनमें से कौन सा कंप्यूटर का भाग नहीं है? हमें पता है इनपुट यूनिट कंप्यूटर में होता है, आउटपुट यूनिट होते हैं, मेमोरी यूनिट भी होती है, और इसके अलावा ये हमारा आ, सही आंसर हो जाएगा बेसिक यूनिट जो है वो कंप्यूटर का भाग नहीं होता है। Option number D correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर के जनक कौन है? तो आसान सा प्रश्न है, चार्ल्स बेबेज को हम कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, द्विआधारी बाइनरी संख्याएं हैं। तो जैसे कि बाइनरी कोड, इसलिए मैं हर क्वेश्चन के आपको विकल्प डिस्कस नहीं कर रहा हूं क्योंकि इन पे और क्वेश्चन बने हैं आगे। तो बाइनरी संख्याएं या द्विआधारी संख्याएं कौन कौन सी हैं इसमें से? तो सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए है, जीरो और एक जो है वो बाइनरी कोड होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ओ एम आर का तात्पर्य है। तो ओ एम आर आपने देखा होगा, जैसे ओ एम आर हमारी होती है एग्जाम में, अभी आपका एग्जाम होने वाला है तो उसमें आपको ओ एम आर दी जाती है। तो ओ एम आर का मतलब क्या होता है? तो सही आंसर जो है वो होता है ऑप्टिकल मार्क रीडर। तो ऑप्टिकल मार्क रीडर वो ओ एम आर आपकी स्कैन होती है और ऑप्टिकल यानी प्रकाशीय रूप से उसके जो मार्क आप करते हैं, जैसे ब्लैक करते हैं गोलों को, तो वो ऑप्टिकल मार्क रीडर से रीड होते हैं और आपका रिजल्ट उस हिसाब से बनता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? तो आउटपुट बताना कौन सा नहीं है। हमने अभी तक बहुत डिस्कस कर लिया, प्रिंटर आउटपुट है, प्लॉटर आउटपुट है, मॉनिटर आपका आउटपुट डिवाइस हो गया, माउस आपका इनपुट डिवाइस है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिए, एक पेन ड्राइव है, तो पेन ड्राइव आप लोग बहुत यूज़ करते होंगे। तो पेन ड्राइव क्या है? एक सेकेंडरी मेमोरी है, जो भी आपके बाहर से आप लिंक करते हैं कंप्यूटर में तो वो आपकी सेकेंडरी मेमोरी होती है और इसको आप हटा सकते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है कि एक हटाए जाने वाली द्वितीय भंडारण एकक यानी सेकेंडरी मेमोरी यूनिट है जिसको आप हटा सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी। और इसमें आपका डेटा जो है सुरक्षित रहता है, आप लंबे समय तक स्टोरेज रख सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, जी आई एफ का आशय है। तो जी आई एफ आप लोग बहुत यूज़ करते होंगे, जैसे चैट करते हैं तो उसमें आपको जी आई एफ फाइल मिलती है, ऐसे वो एक तरह से एनिमेशन टाइप का होता है जी आई एफ फाइल. तो जैसे बहुत सारे ऐसे आते हैं आजकल जी आई एफ, आप देखोगे चैट में ऑप्शन आएगा आपको इमोजी के साथ में जी आई एफ, तो आप उसको प्रैक्टिकली देखिए, आपको ज़्यादा दिक्कतें नहीं होगी उनको अटैम्प्ट करने में ऐसे क्वेश्चन को। सही आंसर इसका है उसको ग्राफिकल इंटरचेंज फॉर्मेट कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, कंप्यूटर को जाल कर्मित करना। कंप्यूटर को जाल कर्मित करना जो है एक तरह से जाल कर्मित करने का मतलब ये है कि इंटरनेट से जोड़ना, उससे क्या होता है, खतरों के अवसरों में बढ़ोतरी करता है, कंप्यूटरों की उपयोगिता बढ़ाता है, सूचना अभिगमन की संभावनाओं को बढ़ाता है। बिल्कुल सारी बातें सही हैं। इंटरनेट में आपका साइबर क्राइम वगैरह की घटनाएं देखने को मिल सकती है, तो खतरे के अवसर बढ़ते हैं, कंप्यूटर की उपयोगिता भी बढ़ती है इंटरनेट जोड़ने से, और सूचना अभिगमन यानी सूचना प्रसारण की संभावनाएं भी बढ़ती है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। सारे के सारे जो हैं जाल कर्मित या इंटरनेट से जोड़ने से सारे ये प्रयोग होते हैं, यानी उपरोक्त सभी हमारा सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, मूल निवेश निर्गम प्रणाली कंप्यूटर में विद्यमान रहती है। तो मूल निवेश निर्गम प्रणाली जो है कंप्यूटर में विद्यमान रहती है, इनमें से किस पे, हार्ड डिस्क पे, यादृच्छिक अभिगम स्मृति यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी है ना, या फिर रीड ओनली मेमोरी में, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, राइट आंसर इसका है रैंडम एक्सेस मेमोरी में यानी रैम में जो है मूल निवेश निर्गम प्रणाली जो है विद्यमान रहती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पद एमबी का प्रयोग किया जाता है, तो एमबी जो है मेगाबाइट्स हो गया, यानी ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सीपीयू का पूरा नाम कंप्यूटर की भाषा में तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, केंद्रीय संसाधक एकक हिंदी में अगर पूछा जाए। अगला क्वेश्चन देखिए, आजकल सबसे अधिक होने वाली निवेश युक्ति डिवाइस है, तो सबसे अधिक प्रयोग क्या होता है, इनमें से माउस का प्रयोग होता है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमारे पास है आईसी चिपों का निर्माण किया जाता है, इनमें से किससे किया जाता है। तो आईसी चिपों का निर्माण जो है वो सेमीकंडक्टर यानी अर्धचालक धातुओं से किया जाता है, जैसे हो गया सिलिकॉन, सिलिकॉन मेन है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखिए, आईसी चिपों द्वारा निर्मित प्रथम डिजिटल कंप्यूटर है, तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्री में पूछा गया था UKPSC के। तो आ, कौन सा कंप्यूटर जो है आईसी चिपों द्वारा सबसे पहले निर्मित किया गया था, तो सही आंसर इसका है वो है आईबीएम system. I B M जो है कंपनी है, इसका फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन होता है। तो आई बी एम सिस्टम 360 जो है ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से एम एम पी एस का पूर्ण नाम है। तो एम एम पी एस का पूर्ण नाम आपको बताना है। तो सही आंसर जो है वो है सॉरी एस एम पी एस है, ये एम एम पी एस बोल रहा हूँ मैं। एस एम पी एस का पूरा नाम स्विच मोड पावर सप्लाई, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एम एस वर्ड के रूलर में नहीं होता है? तो रूलर जो ऊपर से आता है एम एस वर्ड में, तो उसमें टैब स्टॉप बॉक्स भी होता है, लेफ्ट इंडेंट होता है, राइट इंडेंट होता है, side side sorry centre indent जो है उसमें नहीं होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, कीबोर्ड में फंक्शन की या कुंजियों की संख्या कितनी होती है? तो फंक्शन की जो है बारह होती हैं। ऊपर से आपने देखा होगा एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक जो है ये, इनको हम फंक्शन कीज कहते हैं। अगला प्रश्न देखिए, कंप्यूटर सह अनुदेशन सी ए आई द्वारा अधिगम किस क्षेत्र में नहीं होता है? तो कौन से क्षेत्र में अगर कंप्यूटर से आप अनुदेशन कर रहे हैं या कंप्यूटर से आप पढ़ रहे हैं, जैसे अभी आप लोग ये वीडियो को देख रहे हो, तो कौन से क्षेत्र में एक तरह से अधिगम नहीं होता, कौन से क्षेत्र पर आपके प्रभाव नहीं पड़ेगा? आपके संज्ञानात्मक क्षेत्र, इन्फॉर्मेशन मिल रही है कंप्यूटर के बारे में तो संज्ञानात्मक क्षेत्र डेवलप होगा। क्रियात्मक क्षेत्र आप प्रैक्टिकली देख सकते हैं, यानी एक्टिव रह रहे हैं तो क्रियात्मक क्षेत्र भी है। भावात्मक क्षेत्र नहीं है, यानी आपका एक तरह से फीलिंग इसमें एडेड नहीं है। टीचर सामने पढ़ा रहा होता है तो उसके लिए हमारे पास फीलिंग्स अवेलेबल रहती है, तो भावात्मक क्षेत्र इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, सी ए आई कंप्यूटर सह अनुदेशन निम्नलिखित को सुगम बना सकती है। किसको सुगम बना सकती है? व्यक्तिगत, यानी व्यक्तिगत अनुदेशन को। अनुदेशन का मतलब एक तरह से सीखना ही मान लो, तो व्यक्तिगत अनुदेशन को या फिर स्वगति से सीखना। आप कंप्यूटर अनुदेशन है तो आप अपनी गति से सीख सकते हो, ऑनलाइन एजुकेशन का यही फ़ायदा है। अधिगम में व्यक्तिगत आवश्यकता पर ध्यान देना, तो व्यक्तिगत आवश्यकता पर भी ध्यान दिया जा सकता है। तो ये सभी जो है कंप्यूटर सह अनुदेशन सुगम बना सकता है इसको। अगला प्रश्न देखते हैं, मेमोरी शब्द, मेमोरी शब्द जो संबंधित है किससे? स्टोरेज से है, बिल्कुल। अगला प्रश्न देखिए, सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर है, तो इनमें से सबसे तेज गति का प्रिंटर कौन सा है? वो प्रिंटर जो है सबसे तेज गति का वो होता है लेजर प्रिंटर, जो है सबसे तेज गति का प्रिंटर है। अगला प्रश्न देखिए, इंटरनेट है, इंटरनेट इनमें से क्या है? लैन है, वैन है या इंटरनेट वर्क है? तो वैन होता है यानी वाइड एरिया नेटवर्क, तो वाइड एरिया नेटवर्क है इंटरनेट। अगला क्वेश्चन देखिए, एलसीडी का पूरा नाम क्या है? तो ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन आपको पूछते हैं, तो liquid crystal display, option number A सही आंसर है। अगला प्रश्न देखिए, प्लॉटर है, प्लॉटर क्या है? अभी तक हम डिस्कस कर रहे थे कि प्लॉटर जो है एक आउटपुट डिवाइस है, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिए, सीडी रोम है एक, सीडी रोम इनमें से क्या है? तो सीडी रोम एक तरह से मेमोरी है, तो सेमीकंडक्टर मेमोरी होती है सीडी रोम, सेमीकंडक्टर मेमोरी। अगला प्रश्न देखिए, कंप्यूटर में प्रयुक्त गणित कहलाती है। तो कंप्यूटर में जो गणित का प्रयोग करते हैं उसको बुलियन एल्जेब्रा कहते हैं और जीरो और वन ये बाइनरी कोड प्रयोग होते हैं। अगला प्रश्न देखिए, रोम का पूर्ण रूप है। तो रोम का पूर्ण रूप हो गया रीड ओनली मेमोरी। और किस तरह की है, वॉलेटाइल या नॉन वॉलेटाइल, बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, आप तो याद हो जाना चाहिए। अगला प्रश्न देखिए, यूएसबी का पूर्ण रूप होता है। तो यूएसबी का पूर्ण रूप भी हमने डिस्कस किया था, यूनिवर्सल सीरियल बस। अगला प्रश्न देखिए, एमएस वर्ड प्रलेख में एक तस्वीर डालने में निम्नलिखित में से कौन सी फीचर मदद करती है? तो देखता है आयोग भी कि आप लोगों ने प्रैक्टिकल कंप्यूटर देखा है या नहीं देखा है। तो अगर पिक्चर आपको डालना हो एमएस वर्ड में, आपको फाइल बना रहे हैं उसमें आपको पिक्चर ऐड करना है, तो आप क्या करते हैं, उसमें पिक्चर आर्ट का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो गया। कंप्यूटर में पेस्ट के लिए शॉर्टकट की क्या है? तो पेस्ट के लिए कंट्रोल वी यूज़ करते हैं। जैसे कॉपी करते हैं कंट्रोल सी से और पेस्ट करते हैं कंट्रोल we से। अगला क्वेश्चन देखिए, अंडू करने के लिए विंडोज प्रोग्राम को संयोजन की कुंजी है। तो विंडोज प्रोग्राम की संयोजन की कुंजी, अंडू का मतलब जो आपने किया है लास्ट वर्क उसको अंडू करना है यानी हटाना है उसको, तो होता है कंट्रोल प्लस जेड। अगला प्रश्न देखिए, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम किसका उत्पाद है? तो विंडोज जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो इनमें से कौन सी कंपनी का है? तो विंडोज जो है माइक्रोसॉफ्ट का है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, कंप्यूटर का जनक कौन है? तो कितनी बार आ चुका है, चार्ल्स बेबेज हो गए। सी भाषा के जनक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सी लैंग्वेज के जनक कौन है? तो डेनिस रिची जो है वो सी लैंग्वेज के जनक हैं। अगला प्रश्न देखिए, डब्ल्यू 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 का पूर्ण स्वरूप क्या है? तो वर्ल्ड वाइड वेब होता है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, एक के बी बराबर होता है, तो एक किलो बाइट्स जो बराबर होगा वो 1024 बाइट के बराबर होता है किलो बाइट। अगला प्रश्न देखिए, तो यहाँ पर देख सकते हैं मेमोरीज की यूनिट, एक के बी अगर पूछा जाए तो 1024 बाइट हो गया, और अगर एक एम बी पूछा जाए तो 1024 के बी के बराबर एक एम बी हो गया, 1024 एम बी के बराबर एक जी बी होता है। तो ये ध्यान रखना है आपने। फेसबुक के संस्थापक कौन नहीं जानता है जुकरबर्ग को, तो मार्क जुकरबर्ग जो है फेसबुक के संस्थापक हो गए। बिल गेट्स का संबंध इनमें से किससे है? तो बिल गेट्स का संबंध आपने बताना है किससे है, मैक से है या लिनक्स से है, एंड्रॉइड से है या विंडोज़ से है। तो करेक्ट आंसर इसका जो है विंडोज़ से संबंधित है बिल गेट्स। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में कंप्यूटर की मेमोरी मापक नहीं है, कौन सा इनमें से ऐसा है जो कंप्यूटर किलोबाइट होता है, हमने अभी डिस्कस किया, मेगाबाइट टेराबाइट सब होता है, हर्ट्ज नहीं होता है। तो हर्ट्ज किसका मात्रक होता है आपके लिए आज का दूसरा क्वेश्चन, जरूर कमेंट करना। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में कंप्यूटर की भाषा है, तो कंप्यूटर की भाषा कौन सी है? बेसिक भी है, सी प्लस प्लस भी है, जावा भी है, यानी उपरोक्त सभी हैं। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो इनमें से विंडोज एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम है, बल्कि ये काफ़ी मॉडर्न ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो सही आंसर हमारा जो है मैक एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, गूगल ऐप्स भी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं। अगला प्रश्न देखिए, ए एल यू है, तो ए एल यू हमने बहुत बार डिस्कस किया, अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट। अगला प्रश्न देखते हैं, उच्च गति के ग्रामीण ब्रॉडबैंड नेटवर्क से जुड़ने वाला भारत का प्रथम जिला कौन सा है? तो उच्च गति के जो ग्रामीण ब्रॉडबैंड नेटवर्क से जुड़ने वाला पहला जिला था, केरल काफ़ी आगे रहता है, तो केरल का इडुक्की जिला। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिए, नवीनतम एंड्रॉयड चल दूरभाष प्रचालन पद्धति सिक्स पॉइंट ज़ीरो का नाम है। तो नवीनतम यह एंड्रॉयड की एक तरह से प्रचालन पद्धति है, जो एंड्रॉयड सिस्टम हम यूज़ करते हैं ना, तो एंड्रॉयड फाइव सिक्स सेवन है ना, तो सिक्स जो नवीनतम है इसका नाम क्या है? तो इसका नाम जो है सही आंसर इसका जो है ऑप्शन नंबर बी है, मार्शमेलो इसका नाम है। एंड्रॉयड परिचालन जो पद्धति है सिक्स पॉइंट ज़ीरो उसका नाम क्या है? मार्शमेलो, सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यूनिकोड इनकोड। अब तक जो हमने क्वेश्चन डिस्कस किया वह ऐसे क्वेश्चन थे जो पूछे गए थे भर्तियों में, और ये क्वेश्चन थोड़े से लेटेस्ट टाइप के, ये आपको पूछे जा सकते हैं। यूनिकोड इनकोड परियोजना का एक वर्ण अथवा अंक का कितने के समूह में प्रतिनिधित्व करती है, यानी यूनिकोड या इनकोड जो है एक तरह से कितने के समूह का प्रतिनिधित्व करती है। तो सही आंसर इसका है आठ बिट, यानी आठ बिट यानी एक बाइट हो गया, तो आठ बिट के समूह का प्रतिनिधित्व करती है एक यूनिकोड। अगला क्वेश्चन देखिए, लैन नेटवर्क में प्रत्येक सिस्टम की पहचान होती है। तो लैन नेटवर्क में जो प्रत्येक सिस्टम की पहचान होती है वो होती है आईपी एड्रेस के द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, सिलेरॉन, पेंटियम और कोर। अभी जब आप कंप्यूटर खरीदने जाते हैं तो वो आपको ऑप्शन देगा कि कौन सा प्रोसेसर चाहिए आपको, सिलेरॉन का चाहिए, पेंटियम का चाहिए, कोर का चाहिए, यानी कोर आई थ्री आता है ना, कोर आई थ्री आता है, पेंटियम फोर आता है, यानी पी फोर, आप पहले पी फोर ही चला करते थे। सिलेरॉन भी जो है काफ़ी हल्का प्रोसेसर होता है, तो अब तो कोर कोर के भी अलग अलग वर्जन I three, I five, तो आई सेवन तक, तो लेटेस्ट लेटेस्ट अब कोर के चलते हैं। तो सही आंसर ये क्या है, कंप्यूटर प्रोसेसर के एक तरह से क्रम है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ये थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा। मॉडेम एक सॉफ्टवेयर होता है, मॉडेम जो है सॉफ्टवेयर होता है क्या? मॉडेम वोल्टेज का स्थायीकरण करता है, मॉडेम परिचालन तंत्र होता है। मॉडेम क्या करता है, एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में और डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में बदलता है। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी है हमारा। मॉडेम क्या करता है, एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में कन्वर्ट करेगा और डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में कैरेक्टर्स प्रदर्शित करता है। तो एक अरब बिलियन कैरेक्टर्स जो प्रदर्शित करता है वो करता है आपका गीगाबाइट्स जो होता है वो एक अरब बिलियन कैरेक्टर्स प्रदर्शित करता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। निम्नलिखित डोमेनों में किसे अनुलाभकारी व्यापार हेतु प्रयोग किया जाता है? अनुलाभकारी व्यापार हेतु प्रयोग किया जाने वाला जो डोमेन है वो आपका हो जाएगा सी ओ एम, यानी जो हम लगाते हैं ना कि डॉट कॉम, डॉट कॉम, तो डॉट कॉम जो डोमेन है ये आपका क्या होता है, अनुलाभकारी व्यापार हेतु प्रयोग किया जाता है। अगला देखिए, वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर के संदर्भ में एक समाहित प्रकाशन बनाने हेतु डाटा स्रोत में परिवर्ती सूचना के साथ प्रकाशन में अपरिवर्तनीय सूचनाओं के संयोजन के प्रक्रम को जाना जाता है। तो डेटा स्रोत में जो परिवर्ती सूचना के साथ प्रकाशन में अपरिवर्तनीय सूचनाओं का संयोजन का प्रक्रम है, इसको क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है आपका मेल मर्ज कहा जाता है। तो मेल मर्ज में क्या होता है कि एक तरह से जैसे हमें एक लेटर टाइप किया और हमें वो एक लेटर जो है बहुत सारे लोगों को एक जैसा ही भेजना है, तो वो क्या कहलाता है? मेल मर्ज। उसमें हम क्या करेंगे, सिर्फ ऊपर एड्रेस चेंज कर देते हैं और बाकी का जो मैसेज है वो सबके लिए सेम चला जाता है, तो उसको कहते हैं हम मेल मर्ज। अगर देखिए, डीवीडी प्रौद्योगिकी में डिजिटल डाटा के भंडारण के लिए ऑप्टिकल मीडिया का उपयोग किया जाता है। डीवीडी परिवर्णी किसके लिए है? तो डीवीडी परिवर्णी यानी सिंपल सा है, इतना लंबा क्वेश्चन बना दिया है। डीवीडी का फुल फॉर्म आपको पूछ लिया गया है, तो डीवीडी का फुल फॉर्म आपका क्या होता है? ये होता है आपका डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। तो डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क जो है आपका वो डीवीडी का फुल फॉर्म हो गया। सीडी का बताइए, सीडी का होता है कॉम्पैक्ट डिस्क, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, सीडी का कॉम्पैक्ट डिस्क हो गया। निम्नलिखित दो कथनों को पढ़ें, तो यहाँ पर दोनों कथनों को पढ़ना है। पहले सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी जो आपका आईसीटी है को सूचना प्रौद्योगिकी आईटी का उपसमुच्चय माना जाता है। तो ये आईटी का उपसमुच्चय नहीं है बल्कि आईसीटी का पार्ट है आईटी, यानी जो सूचना प्रौद्योगिकी है वो आईसीटी का पार्ट है, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का पार्ट है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो ये गलत है, उल्टा छपा है। सॉफ्टवेयर के किसी हिस्से के उपयोग अधिकार को कॉपीराइट सर्वाधिकार, तो किसी हिस्से के उपयोग को कॉपीराइट नहीं कहा जाता है, यह आप अच्छे से जानते हैं। तो न तो पहला कथन सही है ना ही दूसरा कथन सही है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर मेमोरी प्रकारों में से उच्चतम से न्यूनतम गति स्पीड को देखिए। स्पीड के हिसाब से पहले उच्चतम को लगाना है और फिर उसके बाद न्यूनतम को लगाते जाना है। तो सबसे पहले क्या आ जाएगा हमारा, सबसे पहले हमारा आ जाएगा सीपीयू रजिस्टर्स आ जाएंगे क्योंकि इनकी गति सबसे तेज होगी, फिर आपकी कैश मेमोरी आएगी, फिर मेन मेमोरी रैम आएगी, फिर सेकेंडरी स्टोरेज आएगा। अधिकतर क्या होता है जब हमें सबसे तेज गति तो हम कैश कैश मेमोरी को चुन लेते हैं, लेकिन अगर सीपीयू रजिस्टर्स भी हो तो सीपीयू रजिस्टर्स पहले नंबर पर आएगा। देखिए, यह कथन कंप्यूटर आधारित सूचना प्रणाली का अध्ययन, अभिकल्प विकास, क्रियान्वयन, प्रयोजन का प्रबंधन विशेषतः सॉफ्टवेयर अनुप्रयोगों और कंप्यूटर हार्डवेयर संबंधित है। तो ये किससे संबंधित है? ये आपका आईसीटी से संबंधित है, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से संबंधित ये स्टेटमेंट हो जाएगा आपका। अगला देखते हैं, सीडी रोम में फाइल को कॉपी करने की प्रक्रिया को ऐसे जाना जाता है, यानी सीडी रोम में जो हम फाइल को कॉपी करते हैं उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? उस प्रक्रिया को आपका कहा जाता है, इसे बर्निंग कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, कई प्राप्तकर्ताओं को तुरंत भेजा गया आयाचित ईमेल को कहा जाता है। तो जो कई प्राप्तकर्ताओं को तुरंत भेजा गया ईमेल है उसको क्या कहा जाता है? तो इस तरह का ईमेल स्पैम कहलाता है आपका, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। यदि दाशमिक संख्या 48 का द्विआधारी समतुल्य 110000 है तो दाशमिक संख्या इक्यावन का द्विआधारी समतुल्य क्या होगा? तो इसका द्विआधारी जो जो बाइनरी डिजिट में इसका समतुल्य हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका one one zero zero one one हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, देखिए, फिल इन द ब्लैंक्स है, मेमोरी सर्किट का एक प्रकार है जो कंप्यूटर के स्टार्टअप रूटीन को धारण करता है। तो कौन सा मेमोरी जो है ऐसे सर्किट का एक प्रकार है। तो यहाँ पर जो आपका रोम है, रीड ओनली मेमोरी जो होता है आपका, ये क्या होता है, ये एक तरह से रोम मेमोरी, रोम जो मेमोरी है वो सर्किट ही का एक प्रकार है जो कंप्यूटर के स्टार्टअप रूटीन को धारण करता है। तो R O M read only memory आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, N M E I C T, N M E I C T का अर्थ है, तो एन एम आई सी टी का अर्थ हो गया आपका national mission on education through I C T. तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक इंस्टेंट मैसेजिंग एप्लीकेशन नहीं है? तो इंस्टेंट, जिससे हम instant message, real time messaging जैसे हम व्हाट्सएप में करते हैं तो वो रियल टाइम मैसेजिंग होता है, हमने टाइप किया और सेंड किया तो वो तुरंत पहुंच जाता है, तो उसको बोलते हैं इंस्टेंट मैसेजिंग। तो ये आपका किस किस में होता है ये हमें बताना है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए व्हाट्सएप पे होता ही है, गूगल टॉक पे भी होता है और वाइबर पे भी होता है। तो यानी ए, बी और सी तीनों इसके सही आंसर हो जाएंगे। अगला देखिए, एक कंप्यूटर में एक बाइट में सामान्यतः शामिल होते हैं। तो एक बाइट में, एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं एक तरह से, तो एक बाइट में आपके आठ बिट्स होते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है? तो देखिए ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर हमें बताना है। इनमें से जो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है आपका, ये मोजिला फायरफॉक्स है। मोजिला फायरफॉक्स है, ये क्या करता है आपको, ये आपको इंटरनेट से कनेक्ट करता है और एक तरह से जो भी आप शो करना चाहें एक ब्राउजर की तरह काम करता है मोजिल, मोजिला फायरफॉक्स। बाकी एम एस वर्ड है, इसमें तो आप, अ, वर्ड की एक्टिविटीज, विंडोज, एक्रोबैट रीडर, ये सब क्या है आपके, ये फाइल रीड करने के या फाइल क्रिएट करने के सॉफ्टवेयर है। मोजिला फायरफॉक्स आपका ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर हो गया। निम्नलिखित में से कौन निवेशी इनपुट डिवाइस नहीं है? इनपुट डिवाइस इनमें से देखिए माइक्रोफोन भी इनपुट है, जॉयस्टिक इनपुट है, कीबोर्ड तो इनपुट है ही, मॉनिटर इनमें इनपुट डिवाइस नहीं है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन हमें एक ही पत्र को एस एम, एम एस वर्ड में विभिन्न व्यक्तियों को भेजने में समर्थ बनाता है? तो ये मैंने अभी बताया आपको कि मेल मर्ज जो है ये आपको एक ही पत्र को अलग-अलग व्यक्तियों को भेजने में समर्थ बनाता है। निम्नलिखित में से कौन सी निर्गम युक्ति या आउटपुट डिवाइस नहीं है? जो आउटपुट डिवाइस नहीं है वो हमें चुननी है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए प्रिंटर, मॉनिटर, स्पीकर, ये सब आउटपुट है, कीबोर्ड आपका आउटपुट डिवाइस नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी एक अरब अक्षरों का प्रतिनिधित्व करती है? तो एक अरब अक्षरों का प्रतिनिधित्व अभी हमने डिस्कस किया था, गीगाबाइट जो है ये आपका एक अरब डिजिट्स का प्रतिनिधित्व करता है। निम्नलिखित में से कौन निःशुल्क स्रोत सॉफ्टवेयर नहीं है? देखिए निःशुल्क स्रोत सॉफ्टवेयर कौन सा नहीं है, तो यहाँ पर देखिए आप क्या है आपका जो इंटरनेट एक्सप्लोरर है यह आपका निःशुल्क सोर्स सॉफ्टवेयर नहीं है, निःशुल्क नहीं होता है आपका। बाकी जो फेडोरा लाइनक्स है, ओपन ऑफिस है, ये एच टी टी पी सर्वर है, तो ये आपके निःशुल्क सोर्स सॉफ्टवेयर हो जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सी दशमलव संख्या 25 का दोहरा समानार्थी बाइनरी इक्विवेलेंट है? क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा तो बाइनरी इक्विवेलेंट मैं अभी समझा नहीं सकता हूं आपको, इसका करेक्ट आंसर बता दे रहा हूं। इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा one one zero zero one, option number C.
बातचीत चैटिंग के लिए कौन सा इंस्टेंट मैसेंजर प्रयुक्त होता है? तो इंस्टेंट मैसेंजर जो है प्रयुक्त होता है आपका, वो होता है आपका गूगल टॉक। गूगल टॉक जो है इनमें से, क्योंकि M S C, Microsoft Office, AltaVista, ये सब जो है इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप नहीं है। गूगल टॉक आपका इंस्टेंट मैसेंजर प्रयुक्त होता है। डिजिटल सशक्तिकरण का आशय क्या है? यानी डिजिटली सशक्त, क्योंकि डिजिटल युग है तो डिजिटल सशक्तिकरण एक थीम चली आ रही है, तो डिजिटल सशक्तिकरण का अर्थ क्या हो जाएगा इनमें से? तो यहाँ पर कूट से हमें चुनना होगा। तो यहाँ पर देखिए सार्वभौमिक डिजिटल साक्षरता बिल्कुल सही है, सभी डिजिटल स्रोतों तक सार्वभौमिक, यानी जो भी डिजिटल स्रोत हैं आपके उस पर यूनिवर्सल पहुंच होनी चाहिए, यानी सभी व्यक्तियों की पहुंच होनी चाहिए, चाहे वो कहाँ कहीं भी रहता हो। सहभागिता शासन के लिए सहभागी डिजिटल प्लेटफॉर्म होने चाहिए। क्लाउड के माध्यम से सभी व्यक्तियों की संभावित पात्रता इसमें होती है। तो ये सभी के सभी कथन आपके सही हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी। ए से एफ तक के प्रतीकों को निम्नलिखित में से किसमें प्रयोग किया गया है? तो ए से एफ तक के जो प्रतीक हैं आपके, इनको प्रयोग किया गया है आपका षड दशमलव जो अंक प्रणाली है इसमें प्रयुक्त किया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? तो सर्च इंजन हमें इनमें से बताना है कौन सा नहीं है। तो यहाँ पर देखिए गूगल एक सर्च इंजन है, याहू सर्च इंजन है, क्रोम सर्च इंजन है, इन पे तो हम लोग अक्सर काम करते ही है ना, बीइंग इनमें सर्च इंजन नहीं है। सी एस एस का संपूर्ण रूप है, देखिए सी एस एस इंपॉर्टेंट टर्म है आपका सी एस एस, इसका संपूर्ण यानी इसका जो पूर्ण रूप है आपको वो बताना है। तो इसका पूर्ण रूप हो जाएगा आपका cascading style sheets, cascading style sheets. अब देखिए एक और टर्म है वेरी इंपॉर्टेंट है मूक। मूक का पूर्ण रूप क्या है? तो ये क्या होता है, मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स होता है। तो मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स क्या होता है, ये एक तरह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक प्रोग्राम चलता है। इसके द्वारा आप अलग-अलग टॉपिक्स पर, अलग-अलग टॉपिक्स पर अलग-अलग सब्जेक्ट की स्टडी निःशुल्क या बहुत कम शुल्क पे कर सकते हैं। तो ये होता है आपका MOOC, massive open online course. दशमलव अंक 35 का द्विआधारी समतुल्य होगा। दशमलव अंक 35 का द्विआधारी समतुल्य जो होगा वो हो जाएगा आपका one triple zero one one, one triple zero one one हो जाएगा आपका थ्री फाइव का द्विआधारी समतुल्य। देखिए dot G I F, dot J P G, dot B M P, P N G का प्रयोग फाइल्स के विस्तार के रूप में किया जाता है जो भंडारण करती हैं, जो क्या भंडारण करती हैं आपका। देखिए ये सब आपने देखे होंगे फोटोज में, फोटोज में आप देखे होंगे फोटोज के जो टाइप्स होते हैं उनको जब आप खींचते हैं, अक्सर हमारे मोबाइल में जो फोटो वो जेपीजी फॉर्मेट में आता है, और बहुत बार जो पीएनजी होता है, जो पीएनजी टाइप का एक तरह का बना लिया जाता है, तो वो पीएनजी टाइप के अलग टाइप के होते हैं, बीएमपी भी होता है, गिफ्ट, गिफ्ट जो हम भेजते हैं व्हाट्सएप से, तो वो सारी चीजें जो है किसके विस्तार के लिए, तो इमेज डेटा ये हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये एक जनरल समझ पे आधारित ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लिए जाएंगे। एफटीपी इसका संक्षिप्त रूप है, एफटीपी होता है आपका फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, तो फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है आपका।
FTP file transfer protocol. तो इनमें से फ़ाइल स्थानांतरण प्रोटोकॉल हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा फ़ाइल प्रकार का या की छाया या बिंदु रेखन नहीं है? तो कौन सा जो है फ़ाइल प्रकार का बिंदु रेखन नहीं है इनमें से? तो यहाँ पर देखिए आपका सही आंसर हो जाएगा जी यू आई नहीं है आपका। बाकी देखिए पीएनजी है, बीएमपी है, जीआईएफ जो कि इमेज डेटा के हैं, अभी हमने डिस्कस किया था। अगला देखिए, प्रथम वेब ब्राउज़र है। देखिए सबसे पहले हम क्या करते थे, इंटरनेट एक्सप्लोरर पर ही नेट चलाते थे, तो प्रथम वेब ब्राउज़र भी आपका यही है, इंटरनेट एक्सप्लोरर। जब कंप्यूटर बूटिंग कर रहा हो तो मेमोरी में B I O S B I O S B I O S किसके द्वारा लोड किया जा रहा होता है? तो बी आई ओ एस किसके द्वारा लोड किया जा रहा होता है यह हमें बताना है। बी आई ओ एस क्या होता है? बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम होता है। बी आई ओ एस को हम क्या कहेंगे? Basic basic input basic input output system, basic input output system, ये भी ध्यान रखना है, कभी बी आई ओ एस का फुल फॉर्म भी पूछ लिया जा सकता है। तो इसका करेक्ट जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका C D ROM. C D ROM होता है आपका, B I S, B I O S जो है ये सी डी रोम के द्वारा अपलोड किया जाता है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा बाकी के तीन के समान नहीं है? बाकी के तीन के समान जो नहीं है वो हमें यहाँ पर चुनना है। तो यहाँ पर देखिए M S M A C address, physical address, hardware address. देखिए आईपी एड्रेस क्या है, ये आपका, ये आपका इंटरनेट से रिलेटेड है, तो ये बिल्कुल अलग हो गया इन सबसे। अगला देखिए, निम्नलिखित में से आईपी एड्रेस की पहचान कीजिए, कौन सा इनमें से आईपी एड्रेस है? तो ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, बहुत बार पूछा गया है और कंप्यूटर से रिलेटेड पेपर में, तो यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं कि कैसे इसको सॉल्व करना है। तो यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका two zero two five zero dot two zero one four eight, ये आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए क्या है कि देखिए शुरू में तीन डिजिट के बाद डॉट है, तो डॉट का प्रयोग किया जा रहा है। देखो सिंगल डिजिट डॉट है, इसमें से ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, बीच में एट द रेट आ गया, ये भी नहीं होगा, और यहाँ तो डैश डैश आ गया, तो ये भी आप एलिमिनेट कर सकते हैं। उत्तर औद्योगिक समाज को निम्नलिखित में से कोई एक भी कहा जाता है। जो आपका उत्तर औद्योगिक समाज है इसको क्या कहा जाता है? तो इसको आपका कहा जाता है सूचना समाज, यानी इंफॉर्मेशन सोसाइटी भी हम इसको कहते हैं, इंफॉर्मेशन सोसाइटी। अगला देखिए, इंटरनेट आधारित संचार के आरंभिक प्रयास किसके द्वारा किए गए थे? इंटरनेट आधारित जो संचार है उसके आरंभिक प्रयास जो है किसके द्वारा किए गए थे? तो आरंभिक प्रयास किए गए थे सैन्य उद्देश्यों के लिए किए गए थे। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। संस्थानों के अंतर्गत आंतरिक संचार किसके द्वारा किया जाता है? कोई संस्थान है तो आंतरिक संचार करना है, संस्थान के अंदर ही जो मान लो बहुत सारे कंप्यूटर लगे हैं तो उनके बीच में जो संचार करना है तो वो लोकल एरिया हो गया इस तो लोकल एरिया नेटवर्क के द्वारा ही हो जाएगा। और लोकल एरिया नेटवर्क मतलब लैन, लैन, लैन का फुल फॉर्म हो गया आपका लोकल एरिया नेटवर्क, तो ये भी आपको ध्यान रखना है।
वर्चुअल रियलिटी उपलब्ध करवाती है। देखिए वर्चुअल रियलिटी, वर्चुअल रियलिटी का मतलब जैसे अगर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होती है, आप सामने वालों को सुन पाते हैं, अपने मुद्दे रख पाते हैं, अपनी बात सुना पाते हैं उससे, तो वो वर्चुअल रियलिटी उपलब्ध कराता है। तो वर्चुअल रियलिटी से क्या होता है, आपका सहभागी अनुभव प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, भारत का प्रथम वर्चुअल विश्वविद्यालय कहाँ आरंभ किया गया? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट है अगेन, वर्चुअल विश्वविद्यालय, पहला वर्चुअल विश्वविद्यालय जो है यह आपका आरंभ किया गया है आपका तमिलनाडु में। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। डब्ल्यू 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 से क्या तात्पर्य है? तो दुनिया का अब सबसे आसान क्वेश्चन हो गया है, वर्ल्ड वाइड वेब होता है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। एक हार्ड डिस्क टेक्स्ट, टेक्स्ट में विभाजित होती है, एक हार्ड डिस्क ट्रैक्स में विभाजित होती है जिसे निम्नलिखित में उपविभाजित किया जाता है। तो ट्रैक्स को उपविभाजित किया जाता है आपका सेक्टर्स में। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऐसा कंप्यूटर प्रोग्राम जो किसी प्रोग्राम को वक्तव्यवार मशीनी भाषा में अनुद-, अनुदित करता है उसे कहते हैं। तो इस प्रोग्राम को कहा जाता है आपका इंटरप्रेटर, इंटरप्रेटर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। एक गीगाबाइट्स निम्नलिखित में से किसके बराबर होता है? तो जीबी, एक जीबी जो होता है, एक जीबी जो डेटा रोज उड़ा जाते हो आप लोग, वो एक जीबी कितना, अम, कितना होता है, कितनी उसकी वैल्यू होती है, तो ये तो पता होना ही चाहिए। ये होता है आपका वन जीरो टू फोर, एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट्स, तो एम बी, एम एक हज़ार चौबीस एम बी का होता है एक जीबी, तो ये आप ध्यान रखेंगे। कंपाइलर एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो निम्नलिखित परिवर्तन करता है। देखिए कंपाइलर का काम क्या है, कंपाइलर का काम होता है आपका जो, अ, उच्च स्तरीय लैंग्वेज है, उच्च स्तरीय भाषा को ये मशीनी भाषा में बदलता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। वास्तविक मेमोरी है, तो वास्तविक मेमोरी और जो वास्तविक मेमोरी है वो क्या है इनमें से, वास्तविक मेमोरी आपका हो जाएगा अति विस्तृत मुख्य मेमोरी का भ्रम होता है वास्तविक मेमोरी। अगला देखिए, इंटरनेट एथिकल प्रोटोकॉल क्या कहा जाता है? देखिए इंटरनल जो एथिकल प्रोटोकॉल को क्या कहा जाता है, इंटरनल एथिकल प्रोटोकॉल का मतलब है इसको नेटिकेट कहा जाता है और इसका मतलब होता है इंटरनेट, इंटरनेट एथिकल प्रोटोकॉल, यानी इसकी भी एक आचार संहिता है कि आप किसी के साथ, अ, इंटरनेट पर अभद्रता नहीं कर सकते हो, तो साइबर एक्ट्स वगैरह इसके अंतर्गत आ जाते हैं, नेटिकेट इसे कहा जाता है। नेट पर वाणिज्यिक संदेशों को क्या कहा जाता है, यानी इंटरनेट पर जो आपके वाणिज्यिक संदेश हैं उनको क्या कहा जाएगा, तो उनको आपका कहा जाता है वेब मर्सियल कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी आपका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस पद का प्रथम प्रयोग मैन-, मैनुअल केस्टेले ने किया था? मैनुअल केस्टेले ने किसका पद, किस पद का प्रथम प्रयोग किया था? तो इन्होंने किया था आपका नेटवर्क सोसाइटी, नेटवर्क समाज या नेटवर्क सोसाइटी का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो मैनुअल केस्टेले ने किया था। जीआईएफ का पूर्ण रूप है क्या है? तो जीआईएफ जो एक्सटेंशन नेम है फा-, वो फोटोज के लिए, फोटोज के लिए, तो जीआईएफ का एक्सटेंशन नेम क्या होता है? तो इसका एक्सटेंशन नेम हो जाएगा आपका graphics interchange format. Option number D इसका सही उत्तर हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? ऑपरेटिंग सिस्टम बताना है कि इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। सही आंसर आपका इसमें से हो जाएगा फायरफॉक्स जो है ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है इनमें से। अगला क्वेश्चन है ए एल यू का अर्थ है, तो ये अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट हो गया, ये तो आसान सा प्रश्न है। एक व्यक्तिगत कंप्यूटर के जिस की, जिस सर्किट बोर्ड पर बहुत सारे चिप्स लगे होते हैं, तो कंप्यूटर के बहुत सारे चिप्स होते हैं ना, अगर आप सीपीयू खोल के देखोगे तो उसके अंदर जो आपका रैम भी लगा होता है, तो रैम वगैरह जो भी डिस्क वगैरह लगी होती है वो सब उसमें लगी होती हैं, तो इसको कहते हैं आप मदरबोर्ड। कंप्यूटर वायरस है, कंप्यूटर वायरस क्या है? बैक्टीरिया तो नहीं है, देखिए बिल्कुल बैक्टीरिया नहीं है तो बैक्टीरिया नहीं होगा। कंप्यूटर वायरस हार्डवेयर भी नहीं है, ये एक सॉफ्टवेयर है। सॉफ्टवेयर वे हैं जिन्हें आप आ, देख तो सकते हैं लेकिन टच नहीं कर सकते हैं, तो ये क्या है, एक तरह का सॉफ्टवेयर है, तो नॉन टचेबल ये है। अगला देखिए, एम एस वर्ड ऑफिस 2007 का फाइल एक्सटेंशन नेम क्या है? फाइल एक्सटेंशन नेम पूछ लिए जाते हैं परीक्षाओं में, और फाइल का पूछ लेगा, वर्ड का पूछ लेगा, एक्सेल का पूछ लेगा, एक्सेल का डॉट एक्स एल एस होता है एक्सेल का, ये ध्यान रखिए। और 2007 फाइल का, वर्ड फाइल का डॉट डॉक्स हो, ऑप्शन नंबर ए। एक उपसंधि प्रोटोकॉल है, इनमें से क्या है वो उपसंधि प्रोटोकॉल जो ईमेल ग्राहकों को आपके कंप्यूटर में ईमेल के डाउनलोड करने के लिए इस्तेमाल होता है। देखिए ईमेल डाउनलोड करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल इस्तेमाल होता है, तो वो होता है आपका पीओपी, ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, टीसीपी आईपी आवश्यक है यदि एक को निम्नलिखित से संबद्ध किया जाता है। टीसीपी आईपी कब आवश्यक होता है? जब हम इंटरनेट से संबंध करते हैं तभी आपका टीसीपी आईपी काम करेगा। अगला देखिए, कंप्यूटर के कीबोर्ड पर प्रत्येक कैरेक्टर का A S C I I मूल्य मान होता है, जिसका अर्थ होता है A I A S C I I, इसका अर्थ होता है आपका American standard code for information interchange, American standard code for information interchange इसका फुल फॉर्म होता है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है? प्रोग्रामिंग की भाषा इनमें से नहीं है वो बतानी है। देखिए माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस प्रोग्रामिंग की भाषा नहीं है, ये एक क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, और बाकी सब सी प्लस प्लस, जावा, पास्कल ये प्रोग्रामिंग की लैंग्वेजेस हैं। इंटरनेट अन्वेषक किस प्रकार का है? इंटरनेट अन्वेषक बताना है यहाँ पर, ये किस प्रकार का होता है? ये एक तरह का ब्राउजर हो गया आपका। मोबाइल फोन पर निम्नलिखित में से कौन सी प्रचालन पद्धति उपयोग की जाती है? तो मोबाइल फोन पर कौन सी पद्धति प्रयोग की जाती है? मोबाइल फोन पर आपका एंड्रॉयड पद्धति प्रयोग होती है, ये तो सभी जानते हैं। उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा को निम्नांकित में से किसका उपयोग करके मशीनी भाषा में, तो ये हमने अभी डिस्कस किया क्वेश्चन, कंपाइलर हो जाएगा। एच टी एम एल का उपयोग क्या बनाने के लिए किया जाता है? वेरी नाइस क्वेश्चन है। एच टी एम एल का वेब पेज बनाने के लिए एच टी एम एल का प्रयोग करते हैं। इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? Hyper text transfer protocol, hyper sorry Hyper text markup language, hyper text markup language इसका फुल फॉर्म हो जाएगा एच टी एम एल का। हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल जो है आपका एच टी टी पी का होता है। तो वेब पेज बनाने के लिए एच टी एम एल का प्रयोग किया जाता है, यह बात आपको ध्यान रखनी है। डी एन एस पद का तात्पर्य है, देखिए डी एन एस, डी एन एस पद का तात्पर्य होता है आपका domain name system, option number A. एक अष्टा, अष्ट, अष्टकांक निकाय में निम्न चिन्ह होते हैं, जो यानी अष्टक अंक जो निकाय होता है आपका, उसमें कौन-कौन से चिन्ह होते हैं, तो उसमें जीरो से लेकर सेवन तक होते हैं चिन्ह, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, चिन्हित पर-, परिमाण प्रणाली में माइनस नाइनटीन, अ, टेन का द्विआधारी समतुल्य है। इसका द्विआधारी समतुल्य क्या हो जाएगा, इसका द्विआधारी समतुल्य इतनी आसानी से नहीं निकल सकता, माइनस नाइनटीन है और, अ, कोष्टक के बाहर दस यानी मल्टीप्लाई बाय टेन, तो इनमें से कोई इसका नहीं होगा। इंटरनेट की भाषा में डीएनएस अभी बोला डोमेन नेम सिस्टम हो जाएगा। एचटीएमएल इंगित करता है आगे हाइपर टेक्स्ट मार्कअप, मार्कअप लैंग्वेज ये हो जाएगा। लैन का प्रकार है, निम्न में से कौन सा लैन का प्रकार है। देखिए लैन का प्रकार क्या है आपका, लैन का प्रकार इनमें से इथरनेट है। इथरनेट का काम क्या होता है, ये, ये भी लैन की तरह काम करता है, आपस में एक ही संस्थान के सिस्टम को आपस में जोड़ने के लिए या, या फिर सूचनाओं को ट्रांसफर करने के लिए इथरनेट का प्रयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर नहीं है, कौन सा इनमें से है जो इंटरनेट सर्विस को प्रोवाइड नहीं करता है। तो देखिए एमटीएनएल करता है, बीएसएनएल करता है, एयरनेट इंडिया भी करता है, इन्फोटेक इंडिया लिमिटेड इनमें से नहीं करता है। सोडस आधारी अंकन पद्धति कौन से चिन्ह शामिल हैं, सोडस आधारी अंकन पद्धति में तो सोडस आधारी जो अंकन पद्धति है आपकी, इसमें आपका होता है जीरो से नौ और ए से एफ तक, ऑप्शन नंबर बी। एक जीबी बराबर होता है, देखिए अब यहाँ पर अलग से डेटा दे दिए गए हैं तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा क्वेश्चन। एक जीबी जो बराबर होता है ये लगभग बराबर होता है आपका टू, टू की पावर थर्टी के बराबर। अगला देखिए, कंप्यूटर के हार्डवेयर सॉफ्टवेयर को संचालित करने वाले कंप्यूटर प्रोग्रामों का समुच्चय क्या कहलाता है, तो इनका समुच्चय आपका कहलाता है ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑपरेटिंग सिस्टम कहलाता है ऑप्शन नंबर सी। इंटरनेट प्रौद्योगिकी में एस एम आई एम ई का क्या तात्पर्य है, एस एम आई एम ई का तात्पर्य होता है आपका इनमें से secure multipurpose internet mail extension, secure multipurpose internet mail extension इसका नाम होता है। एक विशिष्ट 32 बिट कंप्यूटर में प्राय किस संख्या, किस संख्या विधि का अनुसरण किया जाता है, तो यह हमेशा क्या होता है, डबल, डबल सिस्टम होता है, डबल, या फिर मैं बाइनरी बोल सकता हूं, तो बाइनरी तो दो, और इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से परिचालन विधि जो ऑपरेटिंग सिस्टम है का उदाहरण कौन सा है, ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण इनमें से कौन सा है, तो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज जो है ये आपका एक्सेल क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, अभी मैंने बताया था ये भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ये बाकी तीनों जो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ये आपका ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया। निम्नलिखित में से कौन सा दशमलव संख्या टू थ्री का दोहरा समानार्थी, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया।
एक कंप्यूटर अपने डेटा में कहाँ पर कुछ जोड़ता है और उसकी तुलना करता है? तो यहाँ पर बताना है कि कहाँ पर कुछ जोड़ता है और उसकी तुलना करता है एक कंप्यूटर। तो ये करता है आपका सीपीयू के अंदर, सारा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है यहाँ पर। इंटरनेट वाले कंप्यूटरों की पहचान किससे होती है? तो ये आईपी एड्रेस से इनकी पहचान होगी आपका। निम्न में से कौन सा इंटरनेट की सूचना सुरक्षा से संबंधित नहीं है? तो सूचना सुरक्षा से संबंधित कौन सा नहीं है इनमें से? तो देखो डेटा इंक्रिप्शन होता है, डेटा हाइडिंग होता है, इंफॉर्मेशन रिट्राइवल होता है, वाटर मार्किंग नहीं होता है, ऑप्शन नंबर बी। निम्न में से भंडारण की सबसे बड़ी इकाई, सबसे बड़ी इकाई जो है इनमें से क्या हो जाएगी? टेराबाइट हो जाएगी, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा आपका। अगला देखिए, बिट का तात्पर्य है, बिट का तात्पर्य क्या है इसमें? बिट का जो तात्पर्य होगा इसमें वो हो जाएगा आपका बाइनरी डिजिट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सी रैखिक डेटा संरचना नहीं है? रैखिक डेटा संरचना इनमें से कौन सी नहीं होगी? तो हो जाएगा आपका बाइनरी ट्री जो है वो रैखिक डेटा संरचना नहीं होगी, बाकी सब रैखिक होंगे। निम्नलिखित में से कौन सी नेटवर्क उपकरण नहीं है? नेटवर्क उपकरण इनमें से नहीं है आपका सीपीयू। देखिए, एक कंपाइलर का प्रयोग निम्न को ऑब्जेक्ट कोड में बदलने के लिए किया जाता है। तो एक कंपाइलर का प्रयोग ऑब्जेक्ट कोड में बदलने के लिए किया जाता है उच्च स्तरीय भाषा को। डब्ल्यू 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 पर वेब पेजों को डालने के लिए आपको किसकी आवश्यकता है? तो वेब पेजों को डालने के लिए एक वेब सर्वर की आवश्यकता होगी, ऑप्शन नंबर सी। निम्न में कौन सी वेबसाइट भारतीय वैवाहिक वेबसाइट नहीं है? तो शादी के लिए वेबसाइट, अगर शादी ना हो रही हो तो इनको ट्राई कर सकते हैं। जीवन साथी डॉट कॉम है, भारत मैट्रीमनी डॉट कॉम है, शादी डॉट कॉम भी है, तो सिंगल मुस्लिम डॉट कॉम इसकी वेबसाइट नहीं है। अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर टैली निम्नलिखित में से किसके द्वारा विकसित किया गया? तो ये विकसित किया गया था आपका टैली सॉल्यूशन इंडिया लिमिटेड द्वारा, Tally solution, Tally solution India limited द्वारा ये कंपनी थी, इनमें से कोई नहीं है, तो एक बार आप चेक कर लीजिएगा। टैली सॉफ्टवेयर कंप्यूटर प्रोग्रामों में त्रुटियों को कहा जाता है, तो इनको बग्स कहा जाता है और इन बग्स को ढूंढने की प्रक्रिया या हटाने को डीबगिंग कहा जाता है। ये अभी हाल ही एग्जाम में पूछा गया था कि डीबगिंग जो है ये किसे कहा जाता है, तो डीबगिंग बग्स को एक तरह से ढूंढने की प्रक्रिया या उनको खत्म करने। एच टी एम एल का उपयोग मूलतः निम्न में से किसके अभिकल्प के लिए किया जाता है? एच टी एम एल का प्रयोग मूलतः वेब पेज बनाने के लिए किया जाता है, हम डिस्कस कर ही चुके हैं। वर्ल्ड डब्ल्यू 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 जो वर्ल्ड वाइड वेब है पर दस्तावेजों के वैश्विक पते के रूप में परिभाषित किया जाता है, तो ये किया जाता है U R L, universal resource locator. USB दर्शाता है, तो यूएसबी क्या है? यूनिवर्सल सीरियल बस है आपका, ऑप्शन नंबर सी। सूक्ष्म प्रक्रिया माइक्रो प्रोसेसिंग किसके लिए बनी है? तो माइक्रो प्रोसेसिंग किसके लिए बनी है? कंप्यूटर के लिए बनी है।
ग्राफिक्स, मूल पाठ, ध्वनि, वीडियो एवं सजीवता युक्त सूचना को क्या कहा जाएगा? तो इसको कहा जाता है आपका मल्टीमीडिया कहा जाता है। अगला देखिए, एक कीबोर्ड में कम से कम, कम से कम जो जनरल कीबोर्ड है 1012, 104 जो है कीज होती हैं, कम से कम 101 कीज होती हैं और ये अलग-अलग कीबोर्ड और उसके स्ट्रक्चर पर भी की-, कीज की संख्या डिपेंड करता है। इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो ऑप्शन देख के लगाइएगा। ईमेल पता एड्रेस में कितने भाग होते हैं? तो ईमेल पता जो एड्रेस है आपका, इसमें दो भाग होते हैं, एक आपका डोमेन नेम होता है, एक नेम होता है। कोरल ड्रॉ का एक लोकप्रिय जो, अ, कोरल ड्रॉ है वो क्या है, एक लोकप्रिय क्या है? तो कोरल ड्रॉ जो है आपका ये एक क्या हो जाएगा, कोरल ड्रॉ एक सॉफ्टवेयर है जिस पर आप डिजाइनिंग कर सकते हैं। तो ये टेक्स्ट प्रोग्राम नहीं है, प्रोग्रामिंग की भाषा नहीं है, हाँ चित्रण कार्यक्रम आप इसको बोल सकते हैं। देखिए सी डी रोम का अर्थ है compact disc read only memory, compact disc read only memory. मैंने अभी बताया था सी डी का फुल फॉर्म कॉम्पैक्ट डिस्क होता है। कंप्यूटर का मस्तिष्क जो परिधीय पेरिफेरियल्स को नियंत्रण में रखता है, तो पेरिफेरल्स को, अ, जो नियंत्रण में रखने वाला डिवाइस है वो आपका क्या है, सीपीयू हो गया, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। रैम का अर्थ रैंडम एक्सेस मेमोरी हो गया, तो ये कर लोगे। टीवी के पर्दे का पक्ष अनुपात होता है, टीवी के पर्दे का जो पक्ष अनुपात होता है वो फोर इज टू थ्री होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू का कौन सा भाग आकलन करता है और निर्णय लेता है? देखो आकलन करने के लिए तो आसानी से लगा देते हैं कि अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है, तो निर्णय करना भी काम इसी का होता है। कभी सिंपल पूछ लिया जाए कि कंप्यूटर का कौन सा भाग निर्णय का कार्य करता है, तो वहां भी आपका अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट हो जाएगा। एक प्रलेख पाठ या टेक्स्ट, चित्र, शीर्षक और फोटोग्राफ आदि निम्नलिखित में से किसके अंतर्निहित होते हैं, किसमें अंतर्निहित होते हैं? तो ये होते हैं आपके डेस्कटॉप पब्लिशिंग, डीटीपी में जो है आपका ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। आप टेक्स्ट भी फॉर्मेट कर सकते हैं, चित्र भी, शीर्षक भी, जहां पर आपका जो कोरल ड्रॉ पूछा गया था ना अभी, वो भी आपका डीटीपी का पार्ट है। कोरल ड्रॉ हो गया, पेज मेकर हो गया, फोटोशॉप हो गया, जहां पर डिजाइनिंग वगैरह होती है, तो ये सारे डेस्कटॉप पब्लिशिंग होते हैं। डीपीआई दर्शाता है, डीपीआई क्या दर्शाता है आपका, ये होता है डॉट पर इंच, इसे कहा जाता है डॉट पर इंच। लैन हो गया, लोकल एरिया नेटवर्क, रिपीट हो रहा है क्वेश्चन। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सही कथन यहाँ पर बताना है। मॉडेम एक सॉफ्टवेयर नहीं है, पहली बात, मॉडेम हार्डवेयर है। मॉडेम वोल्टेज को स्थिरीकरण करने में सहायता करता है, ये काम नहीं है मॉडेम का, मॉडेम आपको जोड़ने का काम करता है। मॉडेम ऑपरेटिंग सिस्टम भी नहीं है। मॉडेम एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में और इसके विपरीत बदलता है। सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी में सम्मिलित है। सूचना और प्र-, संचार प्रौद्योगिकी में क्या सम्मिलित है? ऑनलाइन सीखना सम्मिलित है, एडुसेट के माध्यम से सीखना, एडुसेट एक तरह का, एक तरह का वो है उपग्रह प्रसारित जो वो है चैनल्स होते हैं। वेब बेस्ड से सीखना, ये सभी जो है आपका आईसीटी के अंतर्गत आते हैं। निम्न में से ईमेल के यूआरएल का कौन सा प्रारूप उपयुक्त है? तो ईमेल के यूआरएल का देखो W W W at the rate mail dot com, at the rate कोई भी mail, Gmail, Yahoo mail, whatever, option number B हो जाएगा।
डिजिटल वातावरण में कंप्यूटिंग दूरभाषीय प्रसार एवं मीडिया के संदर्भ में होते हैं, तो ये होते हैं आपके केंद्रीयकरण इनका होता है। नेटवर्क प्रसारण प्रक्रिया संरचना निम्नलिखित के संदर्भ में संभव है, तो नेटवर्क प्रसारण जो ये क्या है, तकनीकी पर्यावरण, टेक्निकल एनवायरनमेंट के अंतर्गत ही संभव है। ये अपनी समस्याओं को वेबसाइट द्वारा प्रसारित करने की प्रक्रिया को कहते हैं। देखिए अगर अपनी समस्याओं को वेबसाइट द्वारा प्रकाशित करेंगे तो उसको साइबर वेटिंग कहते हैं। साइबर वेटिंग, अपनी समस्याओं को वेबसाइट द्वारा प्रकाशित करने की प्रक्रिया। सूक्ष्म बौद्धिक क्षमता की अवधारणा कहाँ से ली गई है? तो ये ली गई है आपकी मूल्य जनित नेटवर्क, वैल्यू एडेड नेटवर्क से ली गई है सूक्ष्म बौद्धिक क्षमता की अवधारणा। सामान्य दूरभाष का व्यवहार एक इंटरनेट उपादेय के प्रकार को कहते हैं। सामान्य दूरभाष का व्यवहार इसे कहा जाता है आपका वॉइस लाइन, वॉइस लाइन इसे कहा जाएगा जो आप टॉक करते हैं फोन पे। सूचना और संचार प्रौद्योगिकी आईसीटी की विशेषता के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है? तो यहाँ पर देखिए आईसीटी कंप्यूटर नेटवर्क और उन पर आधारित अनुप्रयोगों के सर्जन के लिए मुख्य उपकरण है, यही कथन सही है। आईसीटी सूचना ज्ञान विषय वस्तु के वास्तविक स्थान से पृथक के प्रसारण में सहायक होती है, अधिकांश अधिकांश सहायक होती है, हाँ ये भी सही हो जाएगा आपका। अधिकांश आईसीटी उत्पादों की डिजिटल और यथार्थ प्रकृति उनके लिए बैक अधिकतम होने दिया जाता है, नहीं एक और दो सही हो जाएंगे यहाँ पर आपके, पहला और दूसरा कथन सही है। अगला देखते हैं, यदि एक गीगाबाइट्स प्रदत्त के दो टू पावर थर्टी बाइट्स के बराबर होता है तो ten to the power twenty four data bytes प्रदत्त भंडार के कितने बाइट्स के बराबर होगा? तो ये आपके बाइट्स के बराबर हो जाएगा आपका टू की पावर फिफ्टी थ्री। अगला देखिए, वेब के माध्यम से पड़ताल करने के लिए प्रयुक्त सॉफ्टवेयर को क्या कहते हैं? वेब के माध्यम से पड़ताल करने के लिए वेब ब्राउजर कहते हैं। ईमेल के संबंध में बीसीसी से क्या तात्पर्य है? अगर हाँ, अगर ये आप चेक करके देख सकते हैं अपने मोबाइल में, जब आप मान लो ईमेल खोलो और वहाँ पर क्रिएट मेल अगर करोगे तो वहाँ पर देखोगे आप बीसीसी का क्या तात्पर्य है। इसका तात्पर्य होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। फील्ड में विनिर्दिष्ट प्रयोक्ता ईमेल प्राप्त करेगा और टू और सीसी फील्डों में पता देखेगा। तो बीसीसी यानी क्या हो जाएगा, विनिर्दिष्ट प्रयोक्ता जो ईमेल प्राप्त करने वाला होगा। रैंडम एक्सेस मेमोरी जो कंप्यूटर भंडारण का एक रूप है, ये कैसी मेमोरी है भाई, यानी स्थायी है, वोलेटाइल है या फिर नॉन वोलेटाइल है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ये वोलेटाइल मेमोरी होती है आपकी। कंप्यूटर नेटवर्किंग में एचटीटीपी का उल्लेख अवस्था रहित समरूप के रूप में किया जाता है क्योंकि सर्वर नियोक्ता प्रोक्ता क्लाइंट के रूप में संबंध में कोई सूचना एचटीटीपी का फुल फॉर्म कुल मिलाकर पूछना है इसने, तो हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं अभी तक। भारत का पहला सुपर कंप्यूटर है, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर या आपका परम 8000 हो जाएगा, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है परम 8000।
प्रश्न हमारा पहला सक्रियात्मक इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर है, तो ये होता है ई एन आई ए सी। यहाँ ई का मतलब होता है electronic, numerical, N for numerical, I for integrated और ए हो गया एन और सी फॉर कैलकुलेटर। तो ये इसका नाम था आई ई एन आई ए सी का, और ये पहला हमारा अंकीय कंप्यूटर है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा डब्ल्यू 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 का सही रूप है? तो डब्ल्यू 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 का सही रूप हो गया वर्ल्ड वाइड वेब।
अगला देखिए, सीपीयू का क्या अर्थ है? तो सीपीयू का अर्थ हमें पता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। सीपीयू का अर्थ हो गया सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। अगला प्रश्न, निम्नलिखित उत्पादों में कौन सा पेंटियम ब्रांड नाम से बेचा जाता है? तो पेंटियम आपने प्रोसेसर सुना होगा कि प्रोसेसर लगा हुआ कंप्यूटर में पेंटियम का, तो माइक्रो प्रोसेसर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू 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 के आविष्कारक तथा संस्थापक हैं। तो कौन से व्यक्ति इनमें से डब्ल्यू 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 के आविष्कारक जो हैं वो टिम बर्नर्स ली हैं। टिम बर्नर्स ली को ही डब्ल्यू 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 का आविष्कार किया था इन्होंने और इनको ही संस्थापक भी कहेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली नहीं है? तो सूचना प्रौद्योगिकी इंफॉर्मेशन जो टेक्नोलॉजी हमारा आईटी सेक्टर, उसमें कौन सा वर्ड यूज़ नहीं करते हैं? तो इनमें से साइबर स्पेस का यूज होता है, अपलोड का यूज होता है, मॉडेम का यूज होता है, प्रकाश भंडारण का यूज नहीं होता है। पहले इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर में क्या था? जो हम ई एन आई ए सी जो पहला इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर है हमारा, उसमें क्या लगा था? तो उसमें वॉल्व लगे थे। सही answer option number B. Next देखते हैं, स्पैम किस विषय से संबंधित है? तो स्पैम जो है वो कंप्यूटर से संबंधित शब्दावली है। ईमेल में आपने देखा होगा स्पैम मेल चला जाता है, जो कि एक तरह से जंक मेल होता है। डेटा के संप्रेषण की गति मापने के लिए सामान्यतः प्रयुक्त यूनिट क्या है? तो डेटा की गति जब हम मापते हैं तो हमें उसे बिट पर सेकंड के रूप से के माप में मापते हैं। अगला प्रश्न है, इंस्ट्रक्शन के उस समूह को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर को बताता है कि क्या करना है? तो इंस्ट्रक्शन के उस समूह को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर को ये बताता है कि करना क्या है? तो उसको हम प्रोग्राम कहते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है? तो सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी भारत की जो है वो टीसीएस है, और टीसीएस का भी अगर फुल फॉर्म पूछा जाए तो वो है Tata consultancy services, Tata consultancy services. तो ये ध्यान रखना है, टीसीएस भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जब कोई कंप्यूटर कोई क्रमादेश लागू करता है तो क्रमादेश कहाँ पर अटक जाता है? तो ये ध्यान रखना है, जब कोई कंप्यूटर कोई क्रमादेश लागू करता है तो वो क्रमादेश जो है रोम में अटक जाता है, जो कि परमानेंट मेमोरी होती है, रीड ओनली मेमोरी इसका फुल फॉर्म होता है। कंप्यूटर की स्थायी स्मृति को क्या कहते हैं? जैसे बता चुका हूँ, परमानेंट मेमोरी हमारा रोम होता है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन निर्गम उपकरण नहीं है? निर्गम उपकरण यानी एक तरह से आउटपुट डिवाइस इनमें से कौन सा नहीं है वो बताना है। तो इनमें से जो आउटपुट डिवाइस नहीं है उसको बताना है। इनमें देखिए इंकजेट मुद्रक है, यानी ये तो प्रिंटर हो गया, प्लॉटर हो गया, स्पीकर हो गया, ये सभी प्रकाशित लक्षण अभिज्ञाता जो है इनमें आउटपुट डिवाइस नहीं है। अगला प्रश्न देखिए, पहली कंप्यूटर भाषा कौन सी विकसित की गई थी? इनमें से पहली कंप्यूटर भाषा कौन सी विकसित की गई थी? तो पहली कंप्यूटर भाषा जो है वो थी फोर्ट्रॉन। फोर्ट्रॉन जो है प्रथम कंप्यूटर भाषा है। कंप्यूटर के लिए आईसी चिप आमतौर पर बनाए जाते हैं। कंप्यूटर के लिए आईसी चिप किसके बनाए जाते हैं? तो वो आमतौर पर सिलिकॉन के बनाए जाते हैं। निम्न में से कौन सा सीआरटी का हिस्सा नहीं है? सीआरटी का हिस्सा इनमें से कौन सा नहीं है? तो इनमें गैस प्लाज्मा जो है वो सीआरटी का हिस्सा नहीं होता है।
लेज़र प्रिंटर में निम्नलिखित में से कौन सा एक लेज़र प्रकार प्रयुक्त होता है? तो लेज़र जो प्रिंटर हमारा होता है उसमें लेज़र का कौन सा प्रकार प्रयुक्त होता है? तो सही आंसर इसका है वो अर्धचालक यानी सेमीकंडक्टर लेज़र का उपयोग किया जाता है। पहला कंप्यूटर किसने बनाया था? तो पहला कंप्यूटर किसने बनाया था? एक तरह से कंप्यूटर के जनक हमसे पूछ रहे हैं, तो आपको पता ही है कि चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का जनक माना जाता है। आधुनिक कंप्यूटरों का लघु रूपकरण संभव हो सका है निम्न के प्रयोग से। क्या हमने प्रयोग किए हैं कि कंप्यूटरों का लघु रूपकरण, बिल्कुल पाम टॉप तक कंप्यूटर आते हैं, इसके अलावा बहुत छोटे छोटे, एक तरह से लघु रूपकरण किस पहले बहुत बड़े बड़े कंप्यूटर हुआ करता था, तो क्या रीज़न है इसके पीछे? तो इसके पीछे का रीज़न है समाकलित परिपथ चिप हम यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से कंप्यूटरों का लघुकरण संभव हो पाया है। किसी आंकड़ा संचय में रिकॉर्डों का वृक्षाकार संचय क्या कहलाता है? तो वृक्षाकार संचय को श्रेणीबद्ध मॉडल कहा जाता है। निम्न में से कौन कंप्यूटर आंकड़ों की त्रुटियाँ प्रदर्शित करता है? त्रुटियाँ कौन प्रदर्शित करता है? तो त्रुटियाँ जो प्रदर्शित होती हैं वो बग के फॉर्म में प्रदर्शित होती हैं। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से कौन सी एक यंत्र सामग्री नहीं है? इनमें से एक तरह से डिवाइस कौन सा नहीं है? आपको पता है कीबोर्ड डिवाइस है, प्रिंटर डिवाइस है, माउस डिवाइस है, लेकिन परिचालन तंत्र जो है सिस्टम एक तरह से वो कोई डिवाइस नहीं है। अगला प्रश्न, आईसी चिपों का निर्माण किया जाता है किससे किया जाता है? जो आईसी चिप्स हमारी होती हैं उनका निर्माण किससे किया जाता है? फाइबर, सेमीकंडक्टर, तो सेमीकंडक्टर से किया जाता है, यानी अर्धचालक तत्वों से किया जाता है। ये अर्धचालक होते हैं, जैसे सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, ये अर्धचालक हैं। आजकल सबसे अधिक प्रयोग होने वाली निवेश युक्ति है, यानी इनपुट डिवाइस जो है सबसे ज़्यादा प्रयुक्त कौन सा होता है? ट्रैक बॉल होता है, स्कैनर होता है, माउस होता है, या इनमें से कोई नहीं होता है? तो सही आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर सी है, माउस का सबसे ज़्यादा इनपुट डिवाइस के फॉर्म में यूज़ करते हैं। पद एमबी प्रयोग किया जाता है, एमबी जो है वो मेगाबाइट्स हो गया, सही आंसर ऑप्शन नंबर बी। मूल निवेश निर्गम प्रणाली basic input output system computer में विद्यमान रहती है, कहाँ रहती है? इनमें से ऑप्शन देख सकते हैं और सही आंसर इसका है ऑप्शन नंबर बी, यादृच्छिक अभिगम स्मृति में। अगला प्रश्न है, इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया? किस व्यक्ति ने इनमें से इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किया? पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर याद रखना E N I A C, तो इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार जो है एलन एम ट्यूरिंग द्वारा किया गया। कंप्यूटर की भाषा में एक मेगाबाइट में कितने बाइट होते हैं? यानी एक एमबी में बाइट्स की संख्या बतानी है। अगर केबी की संख्या पूछे तो one zero twenty four K B होता है, लेकिन बाइट्स की संख्या पूछ रहा है तो ये ten forty eight five seven six यानी एक मिलियन से ऊपर होती है, एक million forty eight thousand five hundred seventy six एक तरह से ये हो गया। ये मेगाबाइट में कितने बाइट होते हैं? अगर बाइट पूछा जाए, किलो बाइट पूछा जाए तो आपको एक, एक हज़ार चौबीस किलो बाइट। अगला प्रश्न है, सुपर कंप्यूटर के लिए शब्द लंबाई का प्रास रेंज होता है। तो सुपर कंप्यूटर के लिए जो प्रास रेंज होता है, सुपर कंप्यूटर क्योंकि बहुत तेज़ गति से कार्य करता है तो इसलिए इसका जो प्रास रेंज होता है वो 64 बिट तक होता है। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर वायरस केवल एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है जो मुख्यतया नष्ट करता है, किसको नष्ट करता है? तो ये प्रोग्रामों को नष्ट करता है, ऑप्शन नंबर सी।
निम्नलिखित में से उस यंत्र का नाम बताइए जो कंप्यूटर को टेलीफोन लाइन से जोड़ता है। कौन सा यंत्र है जो कंप्यूटर को टेलीफोन लाइन से जोड़ता है? तो कंप्यूटर को टेलीफोन लाइन से जोड़ने वाला जो यंत्र है वो हमारा मॉडेम हो गया। कंप्यूटर सिस्टम के किस भाग को भौतिक रूप से स्पर्श किया जा सकता है? तो भौतिक रूप से हम हार्डवेयर को स्पर्श कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर को नहीं कर सकते हैं। डॉट मैट्रिक्स किसका एक प्रकार है? तो डॉट मैट्रिक्स जो है एक तरह से एक प्रिंटर का प्रकार होता है डॉट मैट्रिक्स। सही आंसर हो जाएगा option number C. Microsoft corporation का संबंध किस उद्योग से है? इनमें से माइक्रोसॉफ्ट जो कारपोरेशन है उसका संबंध किस उद्योग से है? ऑप्शन देख सकते हैं, सॉफ्ट ड्रिंक, उच्च गुणवत्ता, सूक्ष्मदर्शी। तो इसका कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से जो है संबंध होता है। कौन सा पार्ट कंप्यूटर का ब्रेन है? तो आप सबको पता है कंप्यूटर का ब्रेन जो है वो सीपीयू होता है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा सिस्टम कंपोनेंट कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है? तो सिस्टम कंपोनेंट इनमें से जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है वो है ऑप्शन नंबर बी, सीपीयू जो है कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है। कंप्यूटर प्रिंटर किस प्रकार का डिवाइस है? तो प्रिंटर जो हमारा वो आउटपुट डिवाइस हो गया। अगला प्रश्न, कंप्यूटर में बिल्ट परमानेंट मेमोरी को क्या कहते हैं? बिल्ट परमानेंट मेमोरी को क्या कहते हैं? रोम कहते हैं। कंप्यूटर में उपयोग आने वाली आईसी चिप्स किससे बनी होती हैं? तो ये सिलिकॉन की बनी होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा हार्डवेयर नहीं है? तो हार्डवेयर जो है जिनको हम छू सकते हैं, प्रिंटर है, माउस है, तो इनमें से बताना है प्रोसेसर चिप को आप टच कर सकते हैं, जावा जो है सॉफ्टवेयर है। अगला प्रश्न है, लोकल एरिया नेटवर्क में निम्न में से किस मद का प्रयोग नहीं किया जाता है? तो लोकल एरिया नेटवर्क में किस मद का प्रयोग नहीं होता है? लोकल एरिया नेटवर्क में मॉडेम का प्रयोग नहीं होता है। अगला प्रश्न देखिए, मॉडेम वाइड एरिया नेटवर्क। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर के डाटा सीपीयू से परिधि यंत्रों तक अंतरण किसके माध्यम से प्राप्त किया जाता है? तो सही आंसर इसका हो जाएगा कंप्यूटर पोर्ट्स जो होते हैं उनके द्वारा प्राप्त किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा सूचना प्रौद्योगिकी की शब्दावली का भाग है? कौन सा भाग है? एक तरह से प्रोटोकॉल, आर्ची हो गया, लॉगिंग हो गया, तो ये सभी जो हैं ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के भाग हैं, वहाँ शब्दों का प्रयोग होता है। निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? तो गूगल सर्च इंजन है, अल्टाविस्टा सर्च इंजन है, ऑर्कुट सर्च इंजन है, साइंस डायरेक्ट जो है कोई साइंस सर्च इंजन नहीं है। संचार नेटवर्क नेटवर्क जिसका प्रयोग बड़ी संस्थाओं द्वारा प्रादेशिक, राष्ट्रीय और वैश्विक क्षेत्र में किया जाता है वो क्या कहलाता है? तो जिसका बड़ी एक तरह से वो क्या हो गया, वाइड एरिया नेटवर्क हो गया। अगला प्रश्न देखिए, कंप्यूटर में निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता है? कंप्यूटर कौन सा कार्य नहीं करता है? इम्यूटिंग, कंट्रोलिंग, प्रोसेसिंग, अंडरस्टैंडिंग। तो अंडरस्टैंडिंग कंप्यूटर नहीं करता है, तो सही सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी आपके फीलिंग्स हो गए, इमोशंस हो गया, उनको वो अंडरस्टैंड नहीं करता है कंप्यूटर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्डवेयर का उदाहरण नहीं है? तो इनमें से हार्डवेयर का उदाहरण कौन सा नहीं है? प्रिंटर, माउस, मॉनिटर, ये सब हार्डवेयर हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम जो है एक सॉफ्टवेयर है।
निम्नलिखित में से कौन सा इंटरनेट संबंधी पद नहीं है? ब्राउजर, प्रिंटर, लिंक या फिर सर्च इंजन। तो प्रिंटर का संबंध जो है इंटरनेट से नहीं है, बाकी ब्राउजर, लिंक, सर्च इंजन आप लोग खूब इंटरनेट में यूज़ करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा स्टोरेज माध्यम नहीं है? हार्ड डिस्क हो गया, स्टोरेज करता है, flash drive, keyboard, DVD, flash drive storage. Keyboard जो है कोई स्टोर नहीं करता है, कीबोर्ड हमारा एक इनपुट डिवाइस है। एक निबल कितने बिटों के बराबर होता है? तो निबल बताना है कितने बिटों, निबल जो है चार बिट के बराबर होता है। अगला प्रश्न, निम्न में से सबसे तेज, सबसे बड़ा और सबसे महंगा कंप्यूटर कौन सा है? पर्सनल, नोटबुक, लैपटॉप। तो सबसे बड़ा, सबसे तेज सुपर कंप्यूटर। पहले से ऑन कंप्यूटर को रीस्टार्ट करने को क्या कहते हैं? उसको वार्म बूटिंग कहा जाता है। निम्न में से कौन सा सिस्टम यूनिट का भाग है? तो सिस्टम यूनिट का भाग कौन सा है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा हार्डवेयर है लेकिन सॉफ्टवेयर नहीं है? तो हार्डवेयर है और सॉफ्टवेयर नहीं है, तो सही आंसर इसका हो जाएगा जो कंट्रोल यूनिट है हमारा वो हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर नहीं है। प्रिंटर ड्राइवर जो होता है वो भी सॉफ्टवेयर भी है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा ईमेल से संबंधित शब्द नहीं है? पावर पॉइंट नहीं है इनमें से, बाकी सेंडर ईमेल भेजने वाला हो गया, इनबॉक्स हो गया, रिसीवर ईमेल प्राप्त करने वाला हो गया। इंटरनेट पर सर्वर से सूचना प्राप्त करने के कंप्यूटर के प्रोसेस का अर्थ निम्न में से कौन सा है? इंटरनेट से जो हम सूचना प्राप्त करते हैं, जैसे आप इस वीडियो को डाउनलोड करोगे तो वो सूचना प्राप्त करना ही हुआ, डाउनलोडिंग कहलाता है। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर पर आरोपित ज़्यादातर त्रुटियां किस कारण होती हैं? तो किस कारण होती हैं? क्योंकि डेटा प्रविष्टि में त्रुटियों के कारण होता है। कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग क्या है इनमें से? सीपीयू है, कीबोर्ड है, प्रिंटर है। तो सबसे महत्वपूर्ण क्या होगा? सीपीयू होगा। 1024 बाइट बराबर होता है, तो 1024 बाइट जो बराबर होगा वो कितने के होगा? एक किलो बाइट होगा। एक चौबीस बाइट बराबर एक के बी हो गया और एक हज़ार चौबीस के बी बराबर एक एम बी हो गया। नेक्स्ट है, सारे कंप्यूटरों में लागू होती है कौन सी भाषा? मशीनी भाषा जो है सारे कंप्यूटरों में लागू होती है। अगला प्रश्न देखिए, दस लाख बाइट्स लगभग होती हैं, तो दस लाख बाइट्स जो हैं वो लगभग होती हैं मेगाबाइट्स के। अगला प्रश्न है, भारत में सुपर कंप्यूटर परम का निर्माण हुआ था, तो परम का जो निर्माण हुआ था वो पुणे में हुआ था। तो परम का निर्माण पुणे में हुआ था और भारत का पहला सुपर कंप्यूटर है परम, ये ध्यान रखना है। कंप्यूटर में विंडो एक प्रकार है, विंडो क्या है? सॉफ्टवेयर है, हार्डवेयर है? तो विंडो जो है सॉफ्टवेयर का प्रकार है। निम्नलिखित में से समस्त संग्रहण उपकरण है सिवाय, यानी संग्रहण मतलब एक तरह से मेमोरी जो स्टोरेज करते हैं, सारे स्टोरेज उपकरण है सिवाय किसके? तो प्रिंटर हमारा स्टोरेज उपकरण नहीं है। प्रथम पीढ़ी पीढ़ी के कंप्यूटर प्रयोग करते थे, तो प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटरों में वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया जाता था। सीडीज़ का आकार कैसा होता है? गोल होता है। सॉफ्टवेयर के लिए एक अन्य शब्द क्या है? तो सॉफ्टवेयर के लिए एक अन्य शब्द जो है प्रोग्राम का यूज़ करते हैं हम। डीटीपी का पूरा रूप है, डीटीपी का पूरा रूप क्या है इसमें से? डीटीपी का पूरा रूप होता है डेस्कटॉप पब्लिशिंग। डॉस का पूर्ण रूप रूप जो है वो डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी। लैन का, लैन किसका लघु रूप है? तो लैन आपको पता है लोकल एरिया नेटवर्क, यानी local area network option number A.
कंप्यूटर संक्षिप्ताक्षर के बी सामान्यतः, तो के बी जो है किलोबाइट के लिए प्रयोग करते हैं। ईमेल का विस्तृत रूप है electronic mail, sorry electronic mail, option number B. Computer memory में रहता है डाटा किस फॉर्म में रहता है? तो कंप्यूटर मेमोरी में जो डाटा रहता है वो प्रोग्राम्स के रूप में रहता है। अगला प्रश्न देखिए, पहला ग्राफिकल यूजर इंटरफेस किस कंपनी ने बनाया था? तो पहला ग्राफिकल यूजर इंटरफेस जो है किस कंपनी ने बनाया था? तो ये जीरोक्स कंपनी ने बनाया था ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड उदाहरण है, तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो है एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। प्रोलॉग भाषा विकसित हुई थी, तो प्रोलॉग भाषा जो है 1972 में विकसित हुई थी। ब्लॉग शब्द को शब्दों का संयोजन है, तो ब्लॉग शब्द जो है वेब प्लस ब्लॉग से बनता है, तो इसको ब्लॉग शब्द जो है वेब प्लस ब्लॉग शब्द से मिलकर बना है। यह कंप्यूटर का वह भाग है जिससे कोई छू नहीं सकता, तो सॉफ्टवेयर को आप छू नहीं सकते हैं, हार्डवेयर को आप छू सकते हैं। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप आईसी पर किसकी परत होती है? तो सिलिकॉन की परत परत होती है, सेमीकंडक्टर यूज़ करते हैं। आधुनिक डिजिटल कंप्यूटर में किस पद्धति का उपयोग किया जाता है? तो वो होता है बाइनरी सिस्टम का, यानी द्विआधारी अंक पद्धति। किस कंप्यूटर भाषा का प्रयोग वाणिज्यिक कार्यों के लिए किया जाता है? तो वाणिज्यिक कार्यों के लिए कोबोल भाषा का प्रयोग किया जाता है। फोर्ट्रान, एल्गोल, पास्कल आदि भाषाओं को सिखाने के लिए किस भाषा को नींव का पत्थर माना जाता है? नींव का पत्थर कौन सी भाषा को माना जाता है? ये ध्यान रखना है कि बेसिक जो लैंग्वेज है उसको इन सारी भाषाओं को सिखाने के लिए नींव का पत्थर माना जाता है। भारत में रेलवे के अंतर्गत सर्वप्रथम कंप्यूटरीकृत आरक्षण व्यवस्था कहाँ लाई गई? तो रेलवे के अंतर्गत जो कंप्यूटरीकृत आरक्षण की व्यवस्था है वो नई दिल्ली में सबसे पहले लाई गई। कौन सा सॉफ्टवेयर शब्द संसाधन में प्रयोग किया जाता है? शब्द संसाधन में कौन सा सॉफ्टवेयर प्रयोग किया जाता है? तो जो शब्द संसाधन में प्रयोग किया जाता है, पेज मेकर हो गया, एम एस वर्ड हो गया, वर्ड स्टार हो गया, तो ये सभी जो है शब्द संसाधन में प्रयोग किए जाते हैं, जहां आप एक तरह से टाइपिंग।